आज का व्याख्यान कुछ विशेश तरह का है ये ठाना के डॉक्टर्स लोगों द्वारा आयोजित है तो स्वाभविक रूप से मैं वही बात आज जादा करूँगा हो सकता ये बातें आपने कभी सुनी नहों मेरे व्याख्यान में कि इस देश में जो दवा का छेतर है ड्रग्स और फार्मसिटिकल का सेक्टर है उसमें विदेशी कमपनिया क्या कर रही है और इस देश के लोगों की स्वास्थ के साथ किस तरह का थिलवार किया जा रहा है कुछ दिन के बाद भारत तरकार दिली में पार्लेमेंट में एक बिल पारित करने जा रही है और वो बिल है पेटेंट एक्ट ये हमारे यहां 1970 में एक कानून बना था जिसका नाम है इंडियन पेटेंट एक्ट तो 1970 का जो इंडियन पेटेंट एक्ट का कानून है उसको बदल कर अब एक नया कानून भारत के पार्लेमेंट में पारित होने जा रहा है शायद अगले दो-तीन महिने में हो जाएगा तो ये जो नया पेटेंट का कानून आ रहा है वो क्यों आ रहा है और पुराना जो पेटेंट का कानून है हमारे देश में 1970 का वो क्यों बदला जा रहा है पेटेंट का माने होता है एक तरह का लीगल राइट वैदानिक अधिकार मने अगर कोई वैज्ञानिक या कोई व्यक्ति जब किसी चीज का आविशकार करता है इन्वेंशन करता है तो उस चीज के आविशकार करने वाले व्यक्ति को कुछ समय विशेश के लिए विशेश अधिकार दिया जाता। जो विशेश अधिकार मिलता है किसी भी व्यक्ति को अपने invention पर उसी कानूनी अधिकार को तकनी की भाषा में patent कहते हैं। तो patent का माने होता है एक तरह का विशेश कानूनी अधिकार जो हर उस व्यक्ति या company के पास होता है जो किसी नए वस्तू का आविशकार करती है। हमारे देश में 1970 से एक खास तरह का patent act लागू है। 1970 के पहले हिंदुस्तान में जो patent act चलता था वो अंग्रेजों का बनाया हुआ था। जब अंग्रेजों का राज चलता था इस देश में अंग्रेजों का साशन चलता था तो उन्होंने इस देश में कई तरह के कानून बनाये थे। तो ऐसा ही एक कानून अंग्रेजों ने बनाया था सन 1911 में और 1911 में अंग्रेजों की सरकार ने एक पेटेंट एक्ट इस देश में पारिद कर दिया था तो 1911 वाला पेटेंट एक्ट 1970 तक चलता रहा आजादी मिल गई थी 1947 में लेकिन आजादी मिलने के लगभग और 12-13 वर्षों तक सिर्फ बहस चलती रही कि हम हमारा पेटेंट एक्ट बदले कि नहीं बदले बहुत मुश्किलों से जाके 1970 में पेटेंट एक्ट एक्ट बदला गया पंडित जवाहरा लहरू जो इस देश के पहले प्रधान मंत्री थे वो अक्सर ये कहा करते थे कि अंग्रेजों के जमाने का जो बनाया हुआ पेटेंट एक्ट है अगर वो बदला नहीं जाएगा तो हिंदुस्तान का तक्नीकी विकास नहीं हो सकता हिंदुस्तान की टेकनोलजी का डवलप्मेंट नहीं हो परता तो हिंदुस्तान में टेकनोलजी का डवलप्मेंट करने के लिए बहुत जरूरी है कि अंग्रेजों के जमाने का बनाया गया पेटेंट एक्ट बदला जाए ये पंडित नहरू अक्सर कहा करते थे उन्होंने ही सबसे पहले पार्लेमेंट में एक दिल पारित किया करवाया था उस पेटेंट एक्ट के लिए लेकिन पंडित नहरू के अपने जमाने में वो लागू नहीं हो पाया दो-दो समितियां बनाई थी पंडित नहरू ने एक पेक्षंद बक्षी हुआ करते थे बहुत बड़े जज माने जाते थे इस देश में उनकी अध्यक्षता में एक कमेटी बनाई थी और एक जस्सिस आयंगर की अध्यक्षता में दूसरी कमेटी बनाई तो दोनों कमेटीयों की ये रिकमंडेशन थी पारलेमेंट के लिए कि अंगरेजों के जमाने का जो बनाया हुआ पेटेंट एक्ष्ट है 1911 का वो बदल दिया जाए और हिंदुस्तान की सरकार अपने हिसाब से पेटेंट एक्ष्ट बनाए तो 1970 में वो दूसरा पेटेंट एक इस देश में बना और लागू हुआ 1970 के पहले जब हमारा पेटेंट एक्ष्ट नहीं था अंगरेजों वाला था तब देश की क्या हालत थी और 1970 में जब वो पेटेंट एक लागू हो गया तब देश की क्या हालत हुई इसका एक उधारण में आपको दूँ एक बार अमरीका से कुछ सांसद आये थे अमेरिकन पारलेमेंट के सेनेटर्स आये थे वहां अमेरिका की पारलेमेंट में जो उच्च सदन होता है उसको सेनेट कहते हैं तो अमरीका के पारलेमेंट के कुछ सेनेटर्स हिंदुस्तान में आये थे और उनकी अध्यक्षिता के लिए जो व्यक्ति आया था जो उनका बॉस था जो उस टीम का लीडर था उसका नाम था कैफूवर कैफूवर एक बहुत बड़ा सेनेटर हुआ अमेरिकन पारलेमेंट में तो कैफूवर ने हिंदुस्तान में आने के बाद एक स्टेटमेंट किया था और वो statement हिंदुस्तान के सभी अखवारों में छपा था हिंदुस्तान की बहुत सारी किताबें हैं जो drugs and pharmaceutical के sector में लिखी गई हैं उसमें कैफुवर का वो statement अक्सर reproduce किया जाता है वो statement क्या है कैफुवर ने कहा कि 1970 के patent act के हिंदुस्तान में लागू होने के पहले 1970 के पहले ये देश बाहर से आने वाली imported drugs और medicine पर चलता था और इस देश में कोई भी जरूरी दवा बनती नहीं थी जितनी दवाएं थी वो या तो import की जाती थी या multinationals से खरीदी जाती थी हिंदुस्तान में drugs and pharmaceutical के sector का total production 1970 में कुछ ताट सतर करोड रुपए के आसपास था बस तो यहां दवाएं बनती नहीं थी और महतुपूर दवाएं तो बिलकुल नहीं बनती जितनी दवाएं बनती थी वो दूसरे देशों में बनती थी विदेश में बनती थी और वो 1970 के कानून बनने के बाद, वो इंडियन पेटेंट एक्ट का कानून बनने के बाद, कैफुवर का कहना था, कि भारत अपने लिए जरूरी दवाएं उत्पादन करने वाला एक महतुपूर देश बन गया। मने 1970 के पहले दवाओं का कुल उत्पादन था इस देश में 70 करोड के आसपाद, और आज 1997 में हिंडुस्तान में दवाओं का कुल उत्पादन है लगबग 8000 करोड रुपई के आसपाद, ये लास्टियर के भारत सरकार के आंकडे हैं, कि जब हम अंग्रेजों के कानून के 80 करोड रुपई की, जब हमने हिंडुस्तानी कानून बना लिया, अपने हिसाब के कानून बना लिया, तो इस देश में दवाओं का उत्पादन हो गया है करीब 8000 करोड रुपई के आसपास, 1970 में हिंडुस्तान पूरी तरह से बाहर से आने वाली दवाओं पर चलता था, और यहां कभी भी कोई गंभीर बीमारी जब फैलती थी, तो अक्सर हजारों लाखों लोग इसलिए मर जाते थे कि समय से दवाओं नहीं मिल पाती थी, कई बार इस देश में महामारियां फैली हैं, और हजारों लाखों लोग इसलिए मर गए कि समय से बाहर से दवा नहीं आपाई और लोग मर गए यह 1970 के पहले की हालत थी लेकिन आज हम ना सिर्फ अपने देश में दवाओं का उत्पादन कर रहे हैं बल्कि हर साल हिंदुस्तान की सरकार करीब 2000 करोल रुपई की दवाओं का निर्याद कर रही है 1970 के पहले यह दो इश नेट इंपोर्टर कंट्री था पूरी तरह से बाहरत के काम चलते थे दवाओं के आयात पर आज हम ना सिर्फ उत्पादन कर रहे हैं बल्कि निर्याद भी कर रहे हैं तो यह जो चमतकार हुआ वो कैसे हुआ और एक तीसरी बात और है जो कैफूवर ने कही रिपोर्ट में कैफूवर ने कहा कि दुनिया के तमाम अमीर देशों में माने जिनको हम फस्ट वर्ड कंट्री कहते हैं अमरीका ब्रिटेन जर्मनी फ्रांस स्वीडन जापान ऐसे त चलता जाता है तो दन्या के तमाम अमीर देशों में दौाओं की जो खीमत हैं और जो क्वालिटी है तो क्वालिटी के हिसाब से हिंदूस्तान में बनने वाली दौाओं से बिस बिस गुनी सothe invece हैं जैसे में उधारण दूं आपको एक tablet है उसका नाम है जेंटेक जेंटेक टेंटेक हिंदुस्तान काि अमरिका में भी बन सिए तो हिंदुस्तान में अगर आप 300 mg की जेंटेक टेलेट को खरीदने जाइए तो एक स्क्रिप माने दस गोलियों का एक स्क्रिप जंटेक टैबलेट का इस देश में लगबग 30-30 रुपई के आसपास है और अमरीका में वही जंटेक टैबलेट का दस गोलियों का एक स्क्रिप साड़े साथ सो रुपई का है अमरीका में और ऐसी एक नहीं मैंने एक लिस्ट बनाई है दवाओं की हमारी एक छोटी सी पुस्टक है जिसका नाम है मौत का व्यापार कर के उस पुस्टक में एक लिस्ट दिया है कि हिंदुस्तान में बनने वाली दवाएं पांच रुपई की साथ रुपई की आठ रुपई की दस टैबलेट तक मिल सकती हैं वही दवाएं अमरीका में, 700 रुपए में, 800 रुपए में, 1000 रुपए में, 1500 रुपए में, इससे कम की नहीं हैं। तो कैफुवर ने कहा था ये बात, कि 1970 का अगर इंडियन पेटेंट एक्स ना बना होता भारत में, तो भारत में कभी भी लोगों को दवाएं उपलब्द नहीं हो पाती, इतने सथे दाम पर, तो आज हम दुनिया में, ना सिर्फ बेस्ट क्वालिटी की दवाएं पैदा कर रहे हैं, बलकि दुनिया में सबसे सथी दवाएं पैदा करने वाले देशों में, भारत इस समय नंबर एक पर है, दूसरा नंबर है बंगला देश का, तो ये जो चमतकार हुआ इस सेश में, वो चमतकार हुआ एक कानून की वज़े से, और उस कानून का नाम है इंडियन पेटेंट एक, 1970, अब क्या हो रहा है, उस इंडियन पेटेंट एक के कारण हिंदुस्तान में, इस समय दवा बनाने वाली करीब 18,000 स्वदेशी कमपनियां हैं, जो रजिस्टर्ड हैं, अन्रेजिस्टर्ड की बात तो मैं कर नहीं सकता, क्योंकि उनका कोई आंकड़ा उपलब्द नहीं है, बारत सरकार का स्वास्थ मन्त्राले के रिपोर्ट जो है, वो ये बताते हैं कि सारे देश में 18,000 दवाइं बनाने वाली इंडियन कमपनी्ज findet हैं, जहां 1970 में दवा बनाने वाली मुश्किल से 2-4 कमपनियां होती थैं, 10-12 प्रोड़क्षन यूनिक होते थे, अब आज हमारे देश में दवाएं बनाने वाले 18,000 प्रोडक्शन यूनिट्स हैं, जो रजिस्टर्ड हैं, सरकार के हाँ जिनका रजिस्टरेशन है तो ये जो चमतकार हुआ है, वो चमतकार एक ही कारण से हुआ, हमारे याँ दुनिया की सबसे सबस्ती दवाएं हैं, हमारे याँ दुनिया की best quality की medicines हैं, हमारे याँ दुनिया में R&D पर इस देश में दवाओं पर जो खर्चा हो रहा है, वो आप आश्यर करेंगे, कि हमारा दुनिया के तमाम देशों के खर्चे से कम जरूर है, लेकिन हमारे याँ quality जो है उतनी ही अच्छी है जितनी अमरीका में हैं या यॉरप के किसी दूसरे देश में, तो कम खर्चे में भी इस देश में R&D का काम चल रहा है, और कुछ बड़े public sector हैं जिन्होंने बहतरीन किस तो ये सारा का सारा चमतकार हुआ हिंदुस्तान में, 1970 के इंडियन patent act के आधार पर, वो patent act ऐसा क्या कहता है, जिससे हमारे देश में इतना बड़ा चमतकार हो गया, जो 1970 का patent act है, उसमें एक provision है, जो ये बताता है, कि हिंदुस्तान के drugs and pharmaceutical के sector में, किसी भी दवा को product patent नहीं म मिलता है, ये हमारे यहां विशेस बात है, तो क्या होता है, हमारे यहां, drugs and pharmaceutical के sector में, process patent नहीं मिलता है, लेकिन product patent नहीं मिलता, ये process और product का फरक क्या है, मैं आपको एक उधारन से समझाओ, मान लीजिए कोई एक medicine बनानी है, एक्स, तो X medicine बनाने के लिए हो सकता है, हमको A, B और C नाम के तीन तरह के chemical की जरूरत पड़े, तो हमने A को मिलाया B से, B को मिलाया C से, तो A plus B plus C, is equal to कोई एक medicine बन गई X, तो ये जो A, B और C को मिलाने का जो तरीका है, उनका जो ratio और proportion होगा, वो पूरा का पूरा तरीका कहलाता ह है process, और A, B और C को मिलने के बाद जो product बन गया, X, तो वो हो गया medicine, तो हमारे हां क्या है उस patent act के आधार पर, कि हमारे हां process का patent तो है, लेकिन जो product बना है उसका patent नहीं, और हमारे हां drugs and pharmaceutical के sector में जो process का patent मिलता है, उस पर जो patent की अवधी होती है, वो maximum 7 साल की है, 5 साल से लेकर 7 साल की अवधी तक के ही लिए patent इस देश में issue किया जाता है, patent माने एक तरह का legal right, तो माननीजे आप एक company चलाते हैं, उधारन के लिए, और आपने कोई एक दवा introduce की बाजार में, एक नई दवा बनाई, तो उस नई दवा के process पर आपको 7 साल के लिए patent मिल जा है, तो 7 साल के लिए आपको जो patent मिलेगा, उस 7 साल के patent पर आपके जैसे process से कोई दूसरी company दवा नहीं बनाईगी, आप से अलग कोई एक तीसरा process वो बनाईगी, आपने मान लीजे A प्लस B प्लस C एक process डवलप किया है, तो दूसरी कोई company होगी, वो A डेश प्लस B डेश प पर जिसको patent मिल गया तो 7 साल तक उस व्यक्ती का उस पर अधिकार होता है, जब तक वो व्यक्ती या company अपना अधिकार किसी दूसरे व्यक्ती और company को transfer नहीं कर देता, तब तक उस process से दूसरा कोई आदमी दवा नहीं बना सकता, ये हमारा कानून है, तो हमारे हैं क्या कि दवा मान लीजिए, एक्स है, लेकिन एक्स दवा को बनाने के लिए हो सकता है, बीस process हों इस पेशन, क्योंकि हमने process का patent दिया, तो उससे नतीजा क्या निकला, उससे नतीजा ये निकला कि एक ही दवा को अलग अलग कंपनियों ने अलग अलग तरीके से तयार किया, उनक मार्केट में competition है, और उस competition के कारण दवाओं के दाव नीचे आए, 1970 के पहले क्या थी, पूरी monopoly थी market में, बाहर से आने वाली imported drugs पर हम जिंदा रहते थे, तो market में पूरी monopoly थी, 1970 के बाद जब ये patent tax पारित हो गया, तो competition आया market में, क्योंकि 20 कंपनियां, 25 कंपनियां एक ही द बना रही है, तो जैसे जैसे competition बढ़ा market में, वैसे वैसे दामों में कमी आती गई दवाओं में, और quality डवलप होती चली गई, इसलिए आज हिंदुस्तान में, 18,000 production units हैं, और शायद आपको जानकर आश्यर होगा, कि एक-एक medicine को हिंदुस्तान में 50-50 कंपनियां बनाती है, दवा एक ही है, brand name अलग-अलग हो सकते हैं उसके, एक company ने मान लीजे, एक brand name दे रखा है, उसी दवा का, दूसरी company ने दूसरा brand name दे रखा, दोनों company का process अलग है बनाने का, लेकिन product same है, और अगर product same है, तो उसके end point के जो results हैं, वो भी same होंगे, नतीजे भी एक जैसे तो यह हमारे यहां जो 1970 का patent act लागू हुआ, उसकी वजह से यह चमतकार हुआ इस पेश में, हमारे यह process patent है, product patent नहीं दिया जाता, मान लीजे product patent होता, तो क्या होता, अगर हमने product patent दिया होता, तो जो medicine है, उस पर भी patent हो जाता किसी दूसरे व्यक्टी का, और अगर medicine पर patent हो होता, बस वही company market में उस दवा को बेचती और दूसरी कोई भी company उस दवा को बेच नहीं सकती थी, तो एक ही company की monopoly होती पूरे market में, एक अधिकार होता, और monopoly जो होती है तो आप जानते हैं कि exploitation जबरजस्त होता है, हर company अपने दाम इतने ज़्यादा बढ़ा देती है, कि दू लिए वो मुश्किल हो जाती है, monopoly इसलिए खराब मानी जाती है, तो 1970 का patent tech जबाया तो monopoly टूटी और competition आया, diversification आया, और बहुत तेजी से इस देश में, drugs and pharmaceutical के production का काम बढ़ा, अब क्या चल रहा है, अमरीका की तमाम ऐसी company'ा है, जो दवा बनाने के छित्र में हिंदुस्ता से दवाव डाल रही है, कि वो 1970 का जो patent tech है, उसको बदल दे, कौन को ने ऐसी company'ा है, अमरीका की एक company उसका नाम है Pfizer, ब्रिटेन की एक company है, उसका नाम है GLEX को, तो यह जो Pfizer और GLEX को नाम की एक company है, एक company है, उसका नाम है Smith Line Become, Swiss company, तो यह Pfizer है, GLEX को है, सीवा गाएगी है, GLEX Line Become है, यह तमाम multinational company'ा है, जो भारत सरकार पर दबाव डाल रही है, कि 1970 का जो Indian patent act है, उसको बदल दिया जाए, तो वो क्या चाहते हैं, वो चाहते हैं, कि 1970 के Indian patent act में, जो process patent की बात कही गई है, उसके साथ साथ product patent भी ले आया जाए, और दूसरी बात वो यह चाहते हैं, कि हमारे हाँ जो patentability की अबदी है, माने कितने समय के लिए patent मिल सकता है, तो maximum साथ साल के लिए मिलता है, तो American और European multinational company'ा चाहती है, कि कम से कम हिंदुस्तान में 20 साल के लिए patent मिले, तो इसका माने क्या होगा, अगर भारत सरकार, अमरीका की और ब्रिटेन की कमपनियों के सामने surrender करके, 1970 के Indian patent act को बदल दे, और अमरीकी कमपनियां और ब्रिटेन की कमपनियां जैसा चाहती है, वैसा patent act बना दे, तो हिंदुस्तान में process patent के साथ साथ product patent भी आ जाएगा, और process और product patent के साथ साथ एक-एक patent की अधिक्तम अवधी कम से कम 20 साल की होगी, तब इसका माने क्या है, किसी एक खास दवा को जिस कमपनिय के पास उसका patent है, वो कमपनिय कम से कम 20 साल तक market में अपनी monopoly में उस दवा बेचेगी, और अगर 20 साल तक एक ही company की monopoly रहे market में, किसी एक particular दवा के लिए, तब आप अंदाजा कर सकते हैं, कि वो company कितना लूटेगी, चोंकि आपके पास कोई vicalp नहीं होगा, कि सिवाए उस दवा के आप कोई दूसरी दवा खरीद नहीं सकते, और आप क्योंकि एक doctor है, तो आपके पास एक दूसरा संकट भी होगा, कि एक ही company की जब दवा है market में, तो सिवाए उस दवा के आप दूसरी दवा प्रेसक्राइब नहीं कर सकते, और तब वो company अपनी monopoly का फाइदा उठा कर हो सकता है, जेंटेक टेबलेट के 10 टेबलेट के strip को, जो अमरीका में दाम है, 7800 रुपए उसी दाम पर हिंदुस्तान में विके, क्योंकि जेंटेक बहुत जरूरी टेबलेट है, essential drugs में आती है, हिंदुस्तान की सरकार ने एक list बनाई है, जिसमें 117 medicines हैं, जो 100% essential मानी जाती है, हाथी कमीशन की एक report आई थी इस देश में, उस हाथी कमीशन की report ने बताया था, कि 117 दवाएं तो बहुत जरूरी है, और उन बहुत जरूरी दवाओं में, रैनिटेडीन एक दवा है, जिसको जेंटेक कहते हैं, उसका ब्रेंड नेम जेंटेक है, मूल नाम उस दवा का रैनिटेडीन है, तो रैनिटेडीन एक बहुत जरूरी दवा, ऐसे ही एक डाईकलोफینेक है, जिसको वॉवेरॉन के नाम से बेचा जाता है सारे देश में, तो वॉवेरॉन जो है, उसका ब्रेंड नेम है डाइकलोफेनेक उसका ओरीजनल नेम है मेडिसिन का अपना नाम है तो डाइकलोफेनेक भी एक बहुत जरूरी दवा है मूल दवा है तो ऐसी जो मूल दवाएं हैं जिनकी संख्या इस समय भारत में 117 है World Health Organization की लास येर की जो रिपोर्ट आई है वो ये बता रही है कि हिंदुस्तान में अभी कुछ और ऐसी डेल सो से ज़्यादा मेडिसिन्स जवलप हुई है पिछले दस साल में जिनको जरूरी माना जा सकता है तो उसको भी अगर हम ध्यान में रखें तो कुछ ढ़ाई सो दवाएं ऐसी हैं जो बहुत जरूरी है और इन बहुत जरूरी ढ़ाई सो दवाओं के छेतर में मान लीजिए किसी मल्टी नेशनल कंपनी ने प्रॉड़क्ट पेटेंट भी ले लिया और प्रॉसेस पेटेंट भी ले लिया तब तो हिंदुस्तान के लोगों के पास सिवाए मरने के दूसरा कोई रास्ता नहीं बचेगा और इतना बड़ा खत्रा इस देश के सामने है दुर्भाग के क्या है भारत सरकार ने अमरीका की फाइजर और अमेरिकन लेबरेटरी ब्रिटेन की ग्लैक्स को यौरप की सीवागाई की सेंडोज इसमित लाइन बीकम ऐसी दस बारे बड़ी-बड़ी मल्टी नेशनल कंपनियों के सामने इस समय की सरकार ने पूरी तरह स दॉस ऐसा चाहती है वैसा ही कानून इस देश में बनने जा रहा है अगले दो महीने के बार और उस कानून में जो सबसे खतरनाक बात एं वो दो बाते हैं जो मैं आप से शेयर कर रहा हूं पहली बासalon कि उस कानून में प्रॉसेप पेटंट के साथ साथ PM प्रॉड़क्ट आसानी से समझ सकते हैं कि मान लीजिए एक process से मैंने एक patent ले लिया किसी एक process पर suppose करिए A plus B plus C एक process है उस पर मैंने patent ले लिया और A plus B plus C से बनने वाला जो product है X उस पर भी मैंने patent ले लिया क्योंकि दोनों ही patentable है नया कानून जो आ रहा है उसमें process भी patentable है product भी patentable है तो मैंने A plus B plus C पर पहले patent में लिया फिर उसके बाद जो X product बना उस पर दुबारा patent ले लिया तो A plus B plus C का मेरा patent 20 साल चलेगा और जो product आया X उस पर भी patent अगले 20 साल तक चलेगा और मान लीजिये जब मेरे patent की अवदी 20 साल की पूरी हो गई तो मैंने 20 साल में एक दिन पहले ठीक एक दिन पहले A plus B plus C को थोड़ा सा change किया और मैंने कर दिया A plus B plus half C या ऐसा कर दिया A plus B plus 2C तो क्या होगा process भी बदल गया और product भी बदल गया लेकिन product का जो result होंगे वो पूरी तरह से नहीं बदलेंगे थोड़े result बदलेंगे जादा result नहीं बदलेंगे क्योंकि उनमें A component भी है B component भी है बस C component में थोड़ा सा मैंने fractions change कर दिये कुछ micro level के मैंने fractions उसमें change कर दिये तो फिर एक नया patent अगले 20 साल के लिए मुझे फिर मिल गया और अगले 20 साल के लिए product का भी मिल गया तो इसका माने क्या हुआ? कम से कम 40 साल तक मेरी monopoly को कोई market में challenge नहीं कर सकेगा तो इसका माने 40 साल तक लोगों को मरना पड़ेगा जो दाम तै करेगी multinational company उसी दाम पर वो दवाएं आपको खरीदनी पड़ेंगी और एक तीसरी और खतरनाक बात जो हो रही है सरकार ने जो surrender किया है multinational company के सामने हमारे याँ एक कानून चलता था जिसका नाम था DPCO drug price control order और ये DPCO कानून क्यों चलता है ये DPCO कानून इसलिए चलता है कि बहुत सारी ऐसी कंपनिया हैं इस देश में जो हजारों प्रतिशत का मुनाफ़ा कमाती है आप तो डॉक्टर ने इसलिए आप जानते हैं कि जिस दवा का cost of production दो पैसा, पांच पैसा, दस पैसे का आता है वो दवा बजार में 10 रुपई की, 12 रुपई की, 15 रुपई की बड़े आराम समिखती और दवा का छेतर एक ऐसा छेतर है जिसमें मरने वाला आदमी cost of production नहीं पूछता घर का गहना भी बेचेगा, घर का सामान भी बेच देगा मरीज को बचाना उसके लिए सबसे प्रमुकलक्च होता तो जितनी महंगी से महंगी दवा होगी वो बिचारा चुपचाप उसको खरीद कर लाता बले ही उस दवा को करने में उसके घर की संपत्ती ही क्यों न बिख जा तो अगर मान लीजिए 40 साल तक किसी एक कंपणी की पूरी मोनोपली रहे मार्केट में तब आप जिरा कलपना करिए कि दरश्य क्या होगा 1970 के पहले की हालत इस देश में वापस लौट आएगी और तीसरी और एक सबसे खतरनाक बात उस पेटेंट एक्ट में जो होने जा रही है वो ये कि हमारे आप तक क्या होता था कि जिस कंपणी को पेटेंट दिया जाता उस कंपणी से ये एग्रिमेंट करती है सरकार कि आपको जिस दवा के लिए पेटेंट दिया जा रहा है पेटेंट मिलने की एक निश्चित अवदी में आप उस दवा का उतपादन शुरू कर दें नहीं तो क्या है बहुत सारी कंपणिया क्या करती है पेटेंट लेके बैठ जाती है ना खुद उतपादन करती है ना किसी दूसरे को करने देते हैं हाँ बही मानी तो इस देश में इतनी बयंकर है तो बहुत सारी कमपनियां इसलिए पेटेंट रजिस्टर्ड कराती हैं ताकि दूसरा कोई आदमी वो माल ना बना सके तो हमारे यह नियम है नियम यह है उसको हम लोग तक्नी की बाशा में कहते हैं कमपलसरी लाइसेंसिंग का नियम है वो तो कमपलसरी लाइसेंसिंग का नियम यह है कि जिस कमपनी को पेटेंट मिला उस कमपनी को पेटेंट मिलने की एक निश्यत अवदी में उत्पादन करना ह पढ़ेगा और एक दूसरी बात कि वो कमपनी जब उत्पादन करेगी तो उसको इस्थानिय संताधनों का ही इस्तेमाल करना पढ़ेगा नहीं तो कई बार क्या होता है जैसे मान लीजे फाइजर एक कमपनी है उसको मान लीजे पेटेंट मिल गया किसी दवा पे तो फाइजर क्या करेगा वो यहां नहीं बनाएगा वो कहगा हमारी अमरीका की जो यूनिट है वहां से जो बनती है उसको हम इंदुस्तान में लाएंगे क्योंकि बाहर से लाने वाली दवा में उनको ट्रांस्वर प्राइसिंग का मौका मिल जाएगा जो दवा आपके देश में 5 कि होगी तो यहां अगर वह पांच रुपए में बेचेंगे तो प्रॉफिट मार्जिन बहुत कम होगा वही दवा अगर साड़े 900 में बिखना शुरू हो जाएगी तो प्रॉफिट मार्जिन बढ़ जाएगा इसलिए वह कोई निश्चित समय में दवा का उत्पादन करना पड़ेगा नंबर एक और नंबर दो जिस दवा पर पेटेंट मिला है उस दवा को आप इंपोर्ट नहीं करेंगे वह आपको लोकली मैनिफेक्चर करनी ही पड़ेगी और अगर आपने नहीं की तो आपका पेटेंट रिवोक कर पिए जाएगा रद्द कर दिया जाएगा और किसी दूसरी कमपनी को दे दिया जाएगा कई तो अभी जो नया पेटेंट यट्त कर दो बनने जा रहा है जिसको बारत सरकार बनाने जा रही है multinational के सामने surrender करके उसमें ये व्यवस्था है कि कोई भी company जो patent हासिल कर लेगी तो वो जो patent होगा वो equivalent होगा import के इस बात को समझे कि मान लीजिए कोई company ने patent लिया है किसी एक दवा पर और उसी दवा को वो company import करके ला रही है अपने देश से तो वो जो importation है वो easy quality होगा patented तो बाहर से आने वाली दवा का जो import होगा वो अगर हिंदुस्तान के local production के हैसियत का माना जाएगा तो कोई भी company यहाँ दवा बनाएगी नहीं क्योंकि यहाँ दवा बनाने में profit margins बहुत कम है इसलिए वो सारी की सारी दवाओं को बाहर से import करके हिंदुस्तान में dump करने का ही काम चुरू करेंगे जो 1970 के पहले चलता था और इससे भी जादा एक खतरनाक चीज उस patent act में जो आ रही है भारत सरकार जिसको बना रही है और पार्लेमेंट में जो आने वाला है अगले महीने वो यह है कि बाहर की कमपनिया जो हिंदुस्तान के market में आकर irrational और irrelevant drugs बनाती रहती है आप तो डॉक्टर हैं इसलिए आप जानते होंगे इस समय हिंदुस्तान के market में 84,000 formulation हैं प्रिजेंट इंडियन मार्केट में और उन 84,000 formulation में खाथी कमेटी की recommendations के अनुसार और डबलु एचो की report के अनुसार सिर्फ धाई सो दवाएं हैं जो जरूरी है तो बाकी की सारी दवाएं जो हैं वो गैर जरूरी हैं बेकार हैं irrelevant हैं, irrational हैं लेकिन इस देश में दुर्भागी क्या है कि जितनी multinational company'ा है वो सबसे ज़्यादा irrational और irrelevant drugs ही बना रही है और ऐसी दवाएं इस देश में सबसे ज़्यादा बिक रही है जिनकी शायद हमको कोई जरूरत नहीं है जो जबरजस्ती खिलाई जाती है और बस्ती में बाद में वो बायो ग्रूप में चले गए और डॉक्टर हो गए मैं इंजिनिरिंग में चला गया और इस फील्ड में आ गया तो अभी मेरे दो दोस्ते हैं जो वहां के आर एंडी में बहुत गहरे जुड़े हुए तो उन्होंने एक research paper तैयार किया है जिसको हमारे हाँ एक medical friend circle होता हिंदुस्तान के تمाम शहरों में डॉक्टरों ने एक society बनाई हुई है जिसका नम है medical friend circle society तो उनका हर साल एक convention होता तो last year का जो convention हुआ था उसमें मैं गया था उसमें all aims के दो doctor ने जो मेरे मित्र भी रह चुके हैं एक पेपर प्रजूस किया जिसमें उन्होंने कहा कि हिंदुस्तान में सबसे ज़्यादा इर्रेशनल और इर्रेलिवेंट ड्रक्स इस समय बन रही है दुनिया के तमाम देशों में जिन दवाओं को बनाने पर पाबंदी लगी हुई है वो दवाओं हिंदुस्तान में धडलले से बन रही हैं और बिक रही है जिन दवाओं को खाना जहर माना जाता है वो दवाओं हिंदुस्तान में ना सिर्फ बिक रही है बलकि ऐसी कमपनियों को करोणों करोणों रुपए के फाइदे हैं और ऐसी कितनी दवाएं हैं तो वो जो रिसर्च पेपर उन्होंने प्रोडियूस किया उस रिसर्च पेपर में उन्होंने कुछ 515 दवाओं की एक लिस्ट दी है उसमें से मैं आपको कुछ नाम पढ़के सुनाओ बड़ी इंप्रेस्टिंग लिस्ट है All India Institute of Medical Science के दो सीनियर डॉक्टरों का रिसर्च है उसमें उन्होंने जो मज़ेदार लिस्ट है उसके दो हिस्से है पहला हिस्सा ये है कि हिंदुस्तान में कितनी ऐसी दवाएं हैं जो इर्रेशनल और इर्रेलिवेंट है और दूसरी लिस्ट उसका रिसर्च पेपर का हिस्सा है कि हिंदुस्तान में ऐसे कितने हेल्थ टॉनिक्स हैं जो कुछ भी हेल्थ नहीं देते आप एक नहीं 100-200-500 हेल्थ टॉनिक के डिब्बे खा लीजिए आपकी हेल्थ में एक प्रतिशत भी ब्रद्धी होने वाली नहीं है तो जो इर्रैशनल इर्रैलिवेंट हेल्थ टॉनिक्स है और इर्रैशनल और इर्रैलिवेंट दवाएं हैं उनके बारे में उन्होंने एक लिस्ट बनाई है मैं उसमें आपको कुछ नाम पढ़कर सुनाओं इस देश में सबसे ज्यादा शायद बिकने वाली दवा है इस समय बुफेन और बुफेन के बारे में उन्होंने कहा है कि ये दुनिया के पंद्र देशों में बैन हैं और वो सारे के सारे पंद्र देश हैं developed countries अमरीका कनाड़ा जर्मनी फ्रांस स्वीडन, स्विट्जरलेंड, ब्रिटेन और क्यों बेन है तो वो कहते हैं कि बुरूफेन से आथों में घाव हो जाता है और अलसर भी हो जाता कई बार और बड़ी इंट्रेस्टिंग स्टडी है उन दोनों डॉक्टर्स की इंट्रेस्टिंग स्टडी क्या है उन्होंने एक उधारन लिया है उसमें और वो उधारन हम सब को समझ में आ सकता वो कहते हैं कि मानने शरीर में कहीं दर्द हो रहा है और हमने कहा कि आप बुरूफेन खा लीजे और उस बिचारे मरीज ने बुरूफेन खरीद के खा लिया सच्चाई में जितना दर्द है उसको ठीक करने के लिए हो सकता है 5 मिली ग्रेम बुरूफेन की जरूरत पड़े या हो सकता है 4 मिली ग्रेम या 3 मिली ग्रेम ही जरूरत पड़े या हो सकता है जादा से जादा 10 miligram की ज़रूरत पडे लेकिन टैबलेट है 400 MG का या टैबलेट है 250 MG का या टैबलेट है मान लीजिये 300 MG का तो वो डॉक्तर कहते हैं कि आपको अगर 10 miligram की ज़रूरत है वो दर्द ठीक करने के लिए लेकिन आपने टेबलेट खा लिया है धाई सो एम जी का तो वो जो चला गया शरीर के अंदर उसमें से दस मिली ग्राम तो काम में आएगा लेकिन जो बचा हुआ दो सो चालीस मिली ग्राम है वो शान्त नहीं बैठने वाला वो कुछ न कुछ करेगा और वो जो कुछ करेगा उसका रिजल्ट ही निकल सकता है कि हो सकता है आपकी आँटों में घाव पैदा कर दे हो सकता है आपको अल्सर की बीमारी बना दे हो सकता है आपको ऐसी और कोई तीसरी बीमारी पैदा कर दे इसलिए यौरप के देशों में बुरूफेन बेन है लेकिन हिंदुस्तान में बहुत धडले से बिकती है ऐसे ही एक दूसरी दवा के बारे मुनों ने कहा है एस्पिरिन एस्पिरिन दुनिया के 40 से ज़्यादा देशों में बेन है लेकिन हिंदुस्तान में दडले से बिक वही है एक ऐसी ही दवा के बारे मुन ने लिखा पेरासीटा मोल पेरासीटा मोल दुनिया के 12-15 देशों में इस समय बिकती नहीं जापान ने अभी तीन साल पहले पेरासीटा मोल को बेन किया कारण क्या है वर्ड हेल्थ और्गनाइजेशन का एक जरनल मेरे आता है जहां इलावाद में जिस रिसर्च इंस्ट्यूट में काम करता हूँ वहां दुनिया बर के तमाम जरनल्स में मगाता हूँ तो डबलु एचो के जरनल्स रेगुलर मेरे यहां आते हैं तो पिछले तीन साल पहले का जो डबलु एचो का जरनल आया उसमें उन्होंने बताया कि पैरसीटा मोल खाकर जापान में करीब डेल लाख बच्चे पैरलिटिक हो गए अपंग हो गए और वहाँ जापान में अक्सर डॉक्टर पैरसीटा मोल को एंटी पायरिटिक के रूप में इस्तेमाल करते हैं तो डेल लाख बच्चे जब अपंग हो गए और पैरलिटिक हो गए तो वहाँ की जापान की सरकार ने कमीशन बिठाया और उस कमीशन की रिपोर्ट आई उस रिपोर्ट को डबलू एचो ने अपने जर्नल में प्रोड्यूस किया और वो रिपोर्ट यही कह रही है कि जापान के डॉक्टरों ने पता लगाया कि बहुत अधिक मात्रा में पैरसीटा मोल खाने के कारण जापान के बच्चे लपंग वो अपंग हो गए लकवे के मरीज हो गए उसके तुरंत बाद जैपेनीज गवर्मेंट ने पैरसीटा मोल को बैन कर दिया लेकिन हमारे यहां धडलले से विक रहा पैरसीटा मोल और अक्सर इस देश के छोटे-छोटे बच्चे पैरसीटा मोल खा रहे हैं कभी-कभी तो इस देश में लोग जो हैं बिना डॉक्टर के पास जाए खुद अपनी डॉक्टरी शुरू कर देते हैं तो उनका क्या करें जड़ासा बुखार आया पडोसी आपको आ जाएगा सुझाओ देने के लिए के पैरसीटा मोल ले लो जुकाम हो गया तो पडोसी आ जाएगा आपको बताने के लिए को कोलडारिन ले लो यहां तो प्रॉब्लम एक और बड़ी है कि हर व्यक्ति इस देश में बड़ा भारी डॉक्टर है तो कभी कभी तो डॉक्तर के पास जाने की जरूरती नहीं प्रेस्क्रिप्शन के लिए वो खुदी प्रेस्क्रिप्शन कर लेते हैं और भीमारी चालू हो जाती है और ऐसी कुछ पांच सो पंदरे दवाएं हैं इसमें एक दवा और है जो इस देश में बहुत बिक्ति है प्लैसिडॉक्स प्लैसिडॉक्स इस देश में बहुत बिक रही है और प्लैसिडॉक्स के बारे में हैं कि हमारा जो नर्वस सिस्टम है उस पर सबसे ज़्यादा साइड इफेक्ट है प्लैसिडॉक्स के इसलिए प्लैसिडॉक्स दुनिया के करीब बारे तेरे देशों में बिकती नहीं तो ऐसी पांसो पंद्रे मेडिसिंस हैं जो दुनिया के तमाम देशों में बंद कर दी गई हैं लेकिन हिंदुस्तान में धडलले से बिक रही हैं और इन में एक दूसरे दुख और दुर्भागी की बात है उस रिसर्च पेपर में उन्होंने ये प्रोड्यूस किया कि बहुत सारी ऐसी दुआएं हैं जो कई कई नामों से बिक रही हैं और उसमें क्या होता है मैं आपको बताओं जैसे हम कभी बीमार पढ़ जाते हैं फिर तीसरी बार चले गए डॉक्टर सावब के पास कि कोई असर नहीं है तो फिर एक तीसरा prescription आया तो पता चला दस prescription ब्दले और एक भी दवा का असर नहीं हुआ कारण क्या है अच्लिक झाया है और इसका कारण क्या है इसका जो सबसे बड़ा कारण है दुनिया के जितने अमीर देश हैं कई यॉरपियन देशों में गया हूं किसी भी यॉरपियन देश में कोई भी दवा ब्रैंड नेम से नहीं बिक्ती सारी सारी दवाइं उनके ओरीजिनल नाम से बिक्ती brand name कहीं bracket में पढ़ा रहता लेकिन original name पहले रहता तो उससे पता चल जाता है कि दवा क्या है यहां क्या है कि brand name से दवाइं बिक्ती है original name मालूम नहीं होता ज्यादा तो डॉक्तरों को भी नहीं मालूम होता और पेशेंट को भी नहीं मालूम होता और इस इस देश में हमारे जैसे बहुत सारे लोग कम से कम हम लोग आज़ादी बचाओ आंदोलन की तरफ से पिछले पांच साल से पारलेमेंट के एमपीज को ये समझाने की कोशिश कर रहे है कि एक ऐसा कानून इस देश में बनना चाहिए जिससे दवाएं ब्रेंड नेम से ना बिकें उनके ओरीजनल नेम से बिकें और अगर ये यॉरप और अमरीका में हो सकता है तो हिंदुस्तान में क्यों नहीं हो सकता लेकिन वो होने नहीं दिया जा रहा है क्योंकि अगर brand name छोड़कर उनके original नाम से दवाइं भिकना शुरू हो गई तो ये एक दवा 40 नाम से कैसे भिकेगी और उसमें करोडों करोडों का जो घोटाला है वो कैसे हो पाएगा तो जो दवा का छेतर है वो हिंदुस्तान में सबसे बड़े सेवा के छेतर के रूप में जाना जाता और इस देश में जितने लोग डॉक्टर बनते हैं और डॉक्टर बनने के बाद जो काम करते हैं वो एक सेवा के रूप में ही इस देश में दिया जाता तो उस सेवा के छेतर में लोगों की जान के साथ खिलवार करके कुछ करोर रुपए का मुनाफ़ा कमाना है अगर ये प्रवर्ती पैदा हो रही है और सबसे जादा ये प्रवर्ती मर्टिनेशनल्स में आ रही है तो इस देश के लिए बहुत बड़े खत्रे की निशानी है ये और मान लीजिए अगर ये चीज़ें हो गई अभी तक तो मैं आपसे तंभावना व्यक्त कर रहा हूं लेकिन हो सकता है दो महीने के बाद ये कानून पारित हो जाए तो दो महीने के बाद अगर ये कानून पारित हो गया तो आप इसकी कलपना नहीं कर सकते कि इस देश में दवाओं की कीमतें कितनी तेजी से बढ़ेंगी तीन साल पहले लिबरलाइजेशन और गलोबलाइजेशन के नाम पर मनमोहन सिंग जब इस देश के वित्तिमंतरी बने थे तो उन्होंने डीपी सियो खतम किया था ड्रट प्राइस कंट्रोल और्डर खतम किया था तो जैसे ही डीपी सियो खतम हुआ है आप देखिए पिछले तीन साल में दवाओं की कीमतें कम से कम दस गुनी तक बढ़ी है पिछले तीन साल मेरे शहर में एक बहुत बड़े डॉक्टर है इलाभाद में वो अक्सर मुझको कहते हैं कि राजी हूँ पिछले 40 साल में दवाओं की कीमतों में जो बड़ोतर ही नहीं हुई है वो पिछले 3-4-5 साल में हो गई है इतने तेजी से और अभी सिर्फ डीपी सियो खतम हुआ है तब ये हालत है मान लीजिए ये पूरा पेटेंट एक्ट ही बदल गया और उसके आदार पर जो अमेरिकन और मल्टिनेशनल कमपनिया चाहती है वो पेटेंट एक्ट आ गया तब तो आप कलपना नहीं कर सकते कि क्या होगा इस पेशम चलता है और कम से कम 20 साल के लिए वो कानून वहाँ पर है जैसे अमरीका जैसे कनाडा जैसे जर्मनी जैसे फ्रांस जैसे ब्रिटेन इन तमाम देशों में आप देख लीजिए इलाज करवाना दुनिया में सबसे ज्यादा मेहगा है अमरीका में अमरीका में कोई भी मरीज अपने इलाज के वारे में तब तक सोच नहीं सकता जब तक उसका इंशुरेंस नहीं बिना इंशुरेंस के अमरीका में इलाज कराना माने घर बार सब बेच देना चोटी से चोटी बीमारी का इलाज करवाने में खर्च हो जाते हैं वहां पर तो इतना हाई कॉस्ट है ट्रीटमेंट का कारण क्या है हाई कॉस्ट ट्रीटमेंट का अमरीका में इसलिए है क्योंकि उनके हाँ प्रॉड़क्ट पेटेंट चलता और कम से कम 20 साल के लिए उनके मोनोपली है एक एक कंपनी की पूरे मार्केट मे एक एक दिवा पर तो वह कंपनी जब तक उसका पेटेंट रहता है तब तक मन मानी कीमतें वसूलती है है और अमरीका में इस समय जितनी मेडिसींस बिकरही है उनमें मुश्किल से 10 to 15 percent medicine patented है भाकी सारी of patented है कि और off patented होने का फाइदा क्या होता है कोई भी दूसरी company कोई भी तीसरी company कोई भी चौती company उससे ज्यादा किसी अच्छे process से उससे ज्यादा किसी सस्थे तरीके से वो दौब बना सकती है और market में बेच सकती है पेटेंटेड होने का माने हर उस कंपणी को दवा बनाने से रोका जाए जो मार्केट में इन्नोवेट करने के लिए आना चाहती है और एक सबसे खतरनाक चीज इस कानून में जो होने जा रही है हमारे यहां एक नए तरह का कानून आ रहा है यह जो पेटेंट एक्ट आ रहा है इसमें चोरी अगर की किसी ने जैसे मान लीजिए अमेरिकन कमपनी का पेटेंट है किसी मेडिसिन पे और हिंदुस्तान की किसी कमपनी ने उस मेडिसिन को बनाया और मार्केट में बेचा तो इसका माने उस अमेरिकन कमपनी के पेटेंट का वॉयलेशन किया आपने तो अमरिकन कमपनी के पेटेंट का जब वॉयलेशन किया तो आपके उपर केस जब चलेगा तो उस केस में इस्तिती क्या होगी उस केस में इस्तिती कुछ इस तरह की होगी जैसे मैं एक उधारन से आपको समझाओ मान लीजे मेरी घड़ी है ये घड़ी आपने चोरी कि तो मैं कोट में जाऊँगा और मुकदमा करूँगा आपके खिला और मैं सिद्ध करूँगा कोट में जाकर कि आपने मेरी घड़ी चुराई है अब जो नया पेटेंट एक्ट आने जा रहा है उसमें क्या होगा जिस आदमी ने आरोप लगाया जैसे मैंने आरोप लगाया आपके ऊपर के आपने चोरी की है हमारे पेटेंट के वोईलेशन का काम आपने किया तो उसमें स्थिती क्या होगी नए पेटेंट एक्ट में जो प्रोवीजन है उसका टाइटिल है रिवर्सल आफ बर्डन आफ प्रूव इसका माने का इसका माने ये है कि अगर मैंने आपके ऊपर आरोप लगाया कि आपने मेरी घड़ी चुराई है तो आपको सिद्ध करना है कोट में कि आपने घड़ी चुराई है कि नहीं चुराई है मैं नहीं सिद्ध करूँगा मैं तो कोट में आपके ऊपर आरोप लगा कर छुटी हो गई मेरी तो और मैं जो चाहूँगा वो करूँगा आप मरते रहिए खटते रहिए यह सिद्ध करने के लिए कि आपने चोरी की है कि नहीं की है माने जो चोर होगा उसको सिद्ध करना पड़ेगा कि आप चोर हैं कि भले आदमी जो आरोप लगाएगा वो सिद्ध नहीं करेगा जो आरोपी होगा उसको सिद्ध करना पड़ेगा कि मैंने चोरी की है या नहीं की है ऐसी इस्तिती में क्या होगा ऐसी इस्तिती में बहुत अच्छा एक तमाशा इस देश में चलेगा कि अमरीक का कॉम्पूटिटर मान लीजिए डॉक्टर रेडीज लेबरेटरी है है तो फाइजर क्या करेगा उन दस-पांच कमपनियों के अपने परड़क्वशन बंद करने पड़ेंगे और मार when..." एक जाके फैसले की स्थिति तक आपको अपने मारकेट से आउट होना पड़ेगा और उतने साल में मान लीजिए पांच साल मुकदमा चला या दस साल मुकदमा चला तो फाइजर पूरे मारकेट में अपनी मौनोपली एस्टेबलिश करेगा और इस देश में आप जानते हैं कि कोई भी केस का फैसला 20-25 साल से पहले होता नहीं चोटे से चोटे केस के लिए आप सुप्रीम कोट में चले जाएए कम से कम आपको 15-20 साल तो बड़े आराम से गुजर जाएंगे आपके केस का फैसला ही नहीं होने वाला तो अमरीका की जो कमपनियां हिंदुस्तान में अपनी मौनोपली एस्टेबलिश करने की कोशिश करेंगी उनके लिए तो बिलकुल खुला हुआ रास्ता है कि वो जिस कमपनी पर चाहें आरोप लगा दे रिवर्सल आफ बर्डन आफ प्रूफ के तहट हिंदुस्तानी कमपनी को अपना पड़ता है कि दूसरे ने चोरी की है या नहीं की है अब एक नया नियम इस देश में आ रहा है कि चोरी करने वाले को सिद्ध करना पड़ेगा कि आपने चोरी की है या नहीं की ऐसी इस्थिती में हिंदुस्तान का क्या हो सकता है मैं मेरी बात शऑाँ नहीं कहता हिंदुस्तान में इस समय जो राश्ट्रपती जिनका नाम है क्व अर्न यह पहले उपर राश्ट्रपती रह चुके में जब क्यार नाइर्यन्ट सहब उपर राश्ट्रपती हुआ करते थे तो उस समय एक statement उन्होंने दिया दिल्ली में वो मुझे अभी भी याद है IIT में एक Convocation हुआ दिल्ली IIT में और चांस की बात ये थी कि मैं गया था उस Convocation में उनका व्याक्यान सुनने के लिए तो एज वाइस प्रेसिडेंट ओफ इंडिया क्यार हमारी total population है हिंदुस्तान की उस population का सिर्फ 30% हिस्सा दवा खरीद पाता है ये तब उन्होंने कहा जब हिंदुस्तान में दवाएं दुनिया की सबसे सस्ती दवाएं मानी जाती कि ये statement उनका उस समय का है जब हिंदुस्तान में अपना पेटेंट एक्ट चलता है और हम ना सिर्फ बेस्ट क्वालिटी की दवाएं पैदा करते हैं बलकि हिंदुस्तान में हम सबसे सबस्ती दवाएं पैदा करते हैं तब भी हिंदुस्तान की कुल आबादी का 30 प्रतिशत हिस्साही दवा खरीद पाता है 70 परसंट लोग तो अभी भी दवा खरीदने की इसकती में नहीं माल लीजिए ये नया पेटेंट एक्ट आगया तब क्या होगा तब तो शायद ये होगा कि हिंदुस्तान की पूरी आबादी का मुश्किल से 5 से 10 परसंट हिस्साही दवा खरीदने की हैसियत रखेगा क्योंकि दाम इतने तेजी से बढ़ेंगे और हमारे पास उन दामों को रोकने के लिए कोई कानून नहीं होगा क्योंकि कानून जो था वो पहले से हटा दिया है बी पी सी होगा और तब इस देश में कभी आप कल्पना करिए कि मान लीजिये कोई एक पर्टिकूलर मैडीसिन है और उस पर्टिकूलर मैडीसिन पर किसी विदेशी देशी कंपणी का अधिकार है और उस विदेशी कंपणी को मान लीजिये 20 साल के लिए पेटन्ट राइट मिला हुआ है का और प्रोड़क्ट का और बाइद अबे हिंदुस्तान में सूरत जैसी इस्थती पैदा हो जाए जो कुछ साल पहले हुई थी अब वो प्लेग था या क्या था इसकी डिबेट में मैं नहीं जाना चाहा था लेकिन कुछ तो था और मान लीजिए जो दिल्ली में लास्ट इयर पैदा हुआ इधा डेंग्यू की इस्थती वो इस्थती हिंदुस्तान के 10-15 शहरों में पैदा हो गई है और किसी एक कंपनी के पास ही डेंग्यू की मैडिसिन है या किसी एक कंपनी के पास ही प्लेग की मैडिसिन है और उस अपनी अपनी दवा का दाम सौगुना बढ़ा दे तब आपके पास कोई विकल्प नहीं है या तो मरिये या सौगुनी महंगी दवा खरी दिये और अपना इलाज कराई और मान लीजे कभी युद्ध की इस्थती हो कभी मान लीजे हमारा किसी दूसरे देश से जगडा हो गय इराक की हालत खराब क्यों है क्योंकि इराक के ऊपर प्रतिबंद लगे हुए हैं अमरीका के और यॉरप के देशों ने प्रतिबंद लगाए हुए हैं तो प्रतिबंद लगाए हुए हैं तो हो क्या रहा है वहां बच्चे मर जाते हैं बिना दूद के क्योंकि बाहर से कोई भी कमपनी एराक में दूद नहीं बेचेगी कोई भी कमपनी एराक में दूद नहीं बेचेगी कोई भी कमपनी एराक में दाना नहीं बेचेगी अन्नका कोई भी कमपनी यॉरप और अमरीका की एराक में सब्जिया नहीं बेचेगी फल नहीं बेचेगी तो एराग में हजारों लाखों लोग मर रहे हैं सिर्फ इसलिए क्योंकि उनके पास अपनी व्यवस्थाएं नहीं है और ये क्यों हुआ है क्योंकि एराग पिछले युद्ध के दिनों में तबाह हो गया कुवेत का जो युद्ध हुआ था खाड़ी का जो युद्ध हुआ था जो गल्फ वार हुआ था उस गल्फ वार के कारण इराग पूरी तरह से बरबाद हो गया तो बरबाद होने के कारण उस इराग में इस्तिती बड़ी खराब हो गई है तो वो खराब इस्तिती आज तक क्योंकि बाहर की कंपनियों पर पाबंदी लगी हुई है वह इराक में ना दवाइं बेच सकते हैं ना खाने पीने के सामन बेच सकते हैं बाइद अगर यहालत हिंदुस्तान में हो जा मान लीजे कल को साल वर के बाद पाकिस्तान से हमारा कोई युद्ध हो जा और युद्ध के समय में तो एकॉनमी पूरी तरह से कॉलप्स कर जाती तो युद्ध के समय मान लीजे हालत बड़ी खराब है और हमने पेटेंट दे रखा है प्रॉसस और प्रॉड़ेट का विदेशी कमपनियों को और युद्ध के बाद कोई भेंकर महामारी सैनिकों के बीच में पैदा हो गई है उनका हम ट्रीटमेंट इसलिए नहीं कर पाएंगे क्योंकि वो कमपनी के पास पेटेंट होगा वो मनमानी कीमत पे दवा बेचेगी और हमको मजबूरी में वो दवा खरीद नहीं पड़ेगी और ऐसा खतरना कानून इस देश के पारलेमेंट में पारित होने जा रहा है तब आप इन सरकारों के दिमाग के बारे में सोचिए तो यह क्या सब बेंकरफ्ट लोग हैं जो बैठे हुएं पारलेमेंट में और मैं आपको सच्चा ही कहूं कि यह बेंकरफ्ट दो नहीं है लेकिन यह सब के सब ट्रेटर्स हैं जो वहां बैठे हुआ है जो अपने देश की बरबादी कर सकते जो अपने देश के साथ गद्दारी कर सकते विदेशी कंपणियों के साथ दोस्ती कर सकते क्योंकि करोडों करोडों रुपई की रिश्वत विदेशी कमपनियां दे सकती है और अब इस हिंदुस्तान में एक नए तरह का खतरना ट्रेंड पैदा हो गया है अब बड़ी बड़ी मल्टिनेशनल कमपनियों ने अपने एमपीज रखना शुरू कर दिया है पारलिमेंट में लॉबिंग के लिए और हर पारटी में विदेशी कमपनियों के एमपीज हैं वो क्या करते हैं जब भी किसी कमपनी के खिलाफ कोई बात होती है तुरंत हंगामा मचाते हैं और उस पूरी बात को सबसाइड करवा देते हैं जैसे मैं आपको उधारन दू हम लोगों ने एक केस स्टड़ी किया था 92-93 में आजदी बचाओ आंदोलन की तरफ से वो केस स्टड़ी क्या था कि हिंदुस्तान में 15-16 ऐसी मल्टिनेशनल कॉर्पोरेशन्स हैं जो हजारों प्रतिशत का मुनाफ़ा कमा रही है हजारों प्रतिशत के थाउजंड ओफ परसंड के और इनमें सबसे ज़्यादा मुनाफ़ा कमाने वाली कमपनियों में फाइजर दूसरे नमबर की है हेक्स्ट तीसरे नमबर की है सीवाग आएगी चौत्य नमबर की है सेंडोज पांचमें नमबर की है ग्लैक्सको और ऐसी पंद्रे कमपनियों की हमने एक लिस्ट बनाई थी और वो लिस्ट किस आधार पर बनाई थी इन कमपनियों की जो बैलेंस शीट आती हैं उनी balance sheet के आदहार पर हमने वो list बनाई थी तो balance sheet में से हमने calculate क्या किया balance sheet में से हमने जो calculation किया था वो ये कि इन company'i की जो दवाएं बनती है जो basic medicines बनती जिनको bulk drugs कहते है तो जो bulk drugs बन रही है उसकी जो cost आ रही है उससे एक हज़ार गुनी जादा कास्ट पर मार्केट मैं फॉर्मूलेशन बिक रहाए एक हज़ार गुनी जादा कीमत पर माले जी जी बल्क ड्रग बन रही है 0.5,000 रुपई किलो ग्राम में तो मार्केट में वो लाखों रुपए किलोग्राम के हिसाब से भिक रही तो ऐसी जो मनमानी कीमतें वसूल रहे हैं और इनके ऊपर पारलेमेंट से कोई रेगुलेशन नहीं है तो हमने केस स्टडी करके पारलेमेंट के कुछ MPs को दिया था पारलेमेंट के उन MPs ने देखा कुछ सवाल हुए पारलेमेंट में बाद में पारलेमेंट में एक कमीशन बिठाया गया था उस कमीशन में कुछ MPs शामिल हुए थे उस कमीशन की जो रिक्मेंडेशन थी वो भी यही थी कि हिंदुस्तान में बहुत सारी ऐसी कमपनिया हैं ज हम लोगों को ये उम्मीद थी कि उन कंपणियों के खिलाफ कोई एक्शन लिया जाएगा तो पारलिमेंट पे एक जबर जस्त लाबी खड़ी हो गई जिरोंने उन कंपणियों को प्रोटेक्ट करने का काम है और आज तक उनके ऊपर कोई एक्शन नहीं यह दुर्भाग के है फिर हम लोगों ने एक बार हंगामा किया पारलिमेंट में कि हमारे एक कंपनी है उसका नाम है नैसले नैसले बेबी पाउडर बेचता यॉरप के देशों में बेबी पाउडर बिकता नहीं यॉरप के देशों में बेबी पाउडर को बेबी किलर कहते हैं मैंने यॉरप के क क्यों क्योंकि उसमें जहर है तो पूरे यॉरप में जो बेवी पाउड़र बेवी किलर कहा जाता है वही बेपी पाउडर हिंदुस्तान में धडलले से चासी। और बहुत वर्षों तक इस देश में जो बेबी पाउडर बिखता था उसके डिब्बे पर कुछ भी लिखा नहीं होता था जब ये सब हंगामा हुआ पारलेमेंट में हमारे जैसे विचार वाले दिल्ली में कुछ डॉक्टर्स हमको मिले और उन्होंने भी पारलेमेंट पे दवाव डलवाया हंगामा करवाया तब जाके भारत तरकार ने सिर्फ इतना सा आदेश दिया कि कमपनियों को बेवी पाउडर के डिब्बों पर ये लिखना जरूरी होगा कि मा का दूद बच्चे के लिए सरवात्तम है बस बात खतम हो गई मने हमको ये उम्मीद थी कि सारे देश में ये रेगुलेशन आ जाएगा कि मा का दूद ही बच्चे को पिलाया जाए बेवी पाउडर बिलकुल नहीं पिलाया जा लेकिन कोट में जाने के बाद और कोट से फैसला होने के बाद सरकार ने सिर्फ इतना किया कि बेवी पाउडर के डिब्बे पे लिखवा दिया कि मा का दूद बच्चे के लिए सर्वोत्तम है और वो उसी तरह से लिखा जाता है जिस तरह से सिगरेट की डिबी पे लिखा रहता सिगरेट पीना स्वास के लिए हानिकारक है फिर भी जो पढ़े लिखे लोग हैं जिनकी आखें हैं वो आखों से अंधे हैं ये लिखा हुआ है कि सिगरेट पीना स्वास के लिए हानिकारक है फिर भी सूथते ही रहते हैं और सुथता लगाते ही रहते हैं कुछ उसी तरह की हालत हिंदुस्तान की माताओं की भी है कि जो जितनी ज़्यादा पढ़ी लिखी हैं वो उतने ही ज़्यादा बेवी पाउडर अपने बच्चों को खिलाती है और विज्यापन कुछ इस तरह से किया जाता है कि हमारा मुन्ना तीन महिने का हो गया तो मैंने तो बेवी पाउडर खिलाना शुरू कर दिया अब आप क्या कर रहे हैं तो कभी कभी तो मुझे ये लगता है कि जैसे हिंदुस्तान में जब से बेवी पाउडर आया तभी से बच्चे जवान हो रहे हैं बिना बेवी पाउडर के तो लोग बड़े ही नहीं हुए होंगे इस देश में कुछ ऐसा माहौल है पूरे देश में और यतने धडलने से बेईमानी के साथ नैसले कंपनी का ये रोज एड़टिस्मेंट आता है लेकिन मुझे दूसरा एक और बड़ा दुरभागी लगता है कि आप जैसे जागरूप डॉक्तर खामोश बैठे हुआ है एक तरफ भारत सरकार इस साल एक वर्ष मना रही है शायद आपको कुछ पैंपलेट आए होंगे और माहिती मिली होगी इस साल का जो वर्ष है वो मा का दूद बच्चे के लिए सर्वात्तम है इस वाकिके आधार पर ये वर्ष मनाया जा रहा है और जगे जगे भारत सरकार लाकों करोरों रुपए खर्च करकर के सेमिनार करवा रही है ताकि माओं को समझाया जाए कि आपका दूद बच्चे के लिए सर्वात्तम है तो मैं अक्सर उनसे कहता हूँ कि ये फालतू का खर्चा कर रहे हो करोरों रुपए का इस से ज़्यादा आसान है ये बेबी पाउडर बिकना ही बंद करा दो बाती खतम हो जाएगे लेकिन वो नहीं कराएंगे बेबी पाउडर धडलने से बिक रहा है और उसके लिए सेमिनार भी धडलने से चल रहे है कि मा का दूद बच्चे के लिए सरवत्तम है अब जिनको समझना चाहिए कि मा का दूद बच्चे के लिए सरवत्तम है वो सेमिनार में आते नहीं वो तो अपने घर में टेलिवीजन के सामने बैट कर सीखते हैं कि नेस्टम पिलाएं कि सेरेलक पिलाएं दुर्भागे से जिनको सेमिनार में जाना चाहिए समझना चाहिए वो जाते नहीं है और जिनको ये समझ है वो कोई campaign चलाते नहीं है इस देश्च ये सबसे बड़ी कम नसीबी है और उससे भी जादा दूसरी कम नसीबी है कि callgate नाम का toothpaste बिक रहा है Indian Dental Medical Association के प्रमान से मुझे जरा आप बताईए कि कब Indian Dental Medical Association ने कोई कॉई कॉन्फरेंस किया और उसमें कॉल गेट के उपर प्रस्ताव पारित किया कि हम कॉल गेट को प्रमानित कर रहे हैं इसलिए हिंदुस्तान में बिकना चाहिए लेकिन रोज कॉल गेट पिक रहा है I.D.A. द्वारा प्रमानित Indian Dental जो Practitioners हैं उनके Association द्वारा प्रमानित तो आप में से कोई डॉक्टर इसका विरोध क्यों नहीं करता कोई डेंटिस्ट खड़ा होकर इस जूट को जूट क्यों नहीं बोलता और क्यों नहीं सुप्रीम कोट और हाई कोट में जाकर इस बात को चैलेंज करता हम तो इसलिए नहीं कर सकते क्योंकि मैं डेंटिस्ट नहीं हूँ अगर मैं करूंगा तो कोट सबसे पहला सवाल पूछेगा कि आपको आती है कुछ दान्तों की बात कुछ जानते हैं आप जब डेंटिस्ट जाएगा कोट में तो वो ये सिब डेंटिस्ट खड़ा होकर इस जूट को जूट क्यों नहीं बोलता और क्यों नहीं सुप्रीम कोट और हाई कोट में जाकर इस बात को चैलेंज करता हम तो इसलिए नहीं कर सकते क्योंकि मैं डेंटिस्ट नहीं हूँ अगर मैं करूंगा तो कोट सबसे पहला सवाल पूछेगा कि आपको आती है कुछ दानतों की बात कुछ जानते हैं आप जब डेंटिस्ट जाएगा कोट में तो वो ये सिद्ध करेगा कि कोई भी टूथपेस जिसमें फ्लोराइड होता है और थाउजन पीपीम से ज़्यादा होता है तो वो सारे के सारे टूथपेस जहर हो जाते हैं वो पेस्ट नहीं रहते ये बात अगर मैं कहूंगा कोट में वो कोट मेरी बात मानेंगा नहीं वो पूछे कंगे ताउजन पीपीम से ज़्यादा अगर फ्लोराइड है किसी भी टूथपेस्ट में तो वो टूथपेस टूथपेस नहीं है जहर है लेकिन कोट मेरी बात तब मनेंगा जब नहुंसको यह सिद्ध करूं कि मेरे पास दा कोंगी डॉक्ट्री का प्रमार पत्र है व हो कोंड में जा नहीं रहे है और जिनके पास प्रमार पत्र नहीं है वो बाहर रहे किसे आके रह जा रहे हमारे जatic मुझे कभी-कभी लगता है कि हिंदुस्तान के सारे डेंटिस्टों का ये सरासर अपमान है जो रोज टेलिवीजन पर विग्यापन के रूप में दिखाया जाता ऐसे ये कमपनी है हिंदुस्तान लीवर वो अपना लाइफ बॉई सावन बेच रही है फैमिली डॉक्टर्स वेलफेर एसोसियेशन ओफ इंडिया दोरा प्रमानिफ ये कौन सा एसोसियेशन इस देश में बन गया और कभी नोंने लाइफ वोई साव उनको पराण पत्र दे दिया लेकिन रोज विग्यापन उनका ये है और हम सब खामोशी के साथ बैठते हुए इसको देख रहे हैं और ये देश के साथ भयंकर गद्दारी का काम चल रहा है बेईमानी का काम चल रहा है इंदुस्तान में विदेशी कंपनिया अपना जहर बेच रही है जिनको मालूम है कि इसमें जहर है वही शान्त हैं जितने डॉक्टर्स हैं नीट्रिशनल जिनको नीट्रिशन का बहुत जियान बिल्ली में एक डॉक्टर जेन है ओल इंडिया इंस्ट्यूट में जो नीटुटरिशन डेपार्टमेंट के हैड माने जाथे है मैंने एक दिन पूछा कि डॉक्टर साथ यह पैपसी कोला में क्या है तो कहने लगे कारबन डायोकसाइड है मैंने का और क्या है फॉस्पोरिक एसेड है मैंने का और क्या है सोडियम ग्लूटामेट है मैंने का और क्या है पोटेशियम सौरबेट है मैंने का और क्या है कि इस स फॉर्षती नहीं की जहर पेपसी को अब जब मनते हैं कि उसमें यह जहर हैंचार लेकिन आप गाउं गाउं में घूं-गूं के कहते क्यों है लिए तुचुप हो 25 तो क्या आपके पास जो ग्यान है उस ग्जान का देश के लिए क्या उप्योग है आपने ये जो ग्यान हासिल किया डॉक्टरी की पढ़ाई पढ़ी है लाखों रुपए इस देश का आपने खर्च किया है और लाखों रुपए खर्च करके जो ग्यान अर्जित किया है उसका इस देश को रिटर्न क्या मिल रहा है तो कहने लगे फ बेटा बेटी भी उसमें बरबाद हो जाएं तब भी आप कहेंगे कि आपको फुरसत नहीं है और दुर्भाग यही है इस देश कि जिनके पास यह ग्यान है जो मल्टिनेशनल कमपनियों का परदाफाश कर सकते हैं जो यह बता सकते हैं कि इनके बनाए हुए सामानों में कोई निउट्रिशनल वैलियू नहीं है डॉक्टर जैन नहीं मुझको कहा कि पैपसी कोला और कोका कोला में एक पैसे का भी निउट्रिशनल वैलियू नहीं है और देश के लोग 10 रुपया खर्च कर रहे हैं पैपसी पीने के लिए और कोका पीने के लिए 10 रुपया खर्च करक एक पैसे की भी nutritional value नहीं मिल रही है हमको लेकिन वो देश में सबसे ज़्यादा बिक रहा है दडलने से बिक रहा है लोग अब शुद्ध पानी पीना पसंद नहीं करते हो उसकी जगे पैपसी और कोका कोला पी लेते है तो जिस चीज की एक पैसे की एक प्रतिशत भी nutritional value ना हो और वो चीज इस देश में महंगी बिक रही हो दूद से ज़्यादा पैपसी खोला बिकता है 33 रुपए लीटर का और दूद बिकता है 14 रुपए लीटर का तो 14 रुपए लीटर का गाय का दूद और 33 रुपए का कारबन डाइयोकसाइड मिलाया हुआ पानी और उसको कहते हैं लहर पैपसी और कहते हैं दा चॉइस आफ न्यू जनरेशन the choice of new generation नहीं है बलकि choice of new b generation है लेकिन करें क्या उसका और उससे भी ज़्यादा मुझे गुसा तबाता है जब हिंदुस्तान में कुछ कमपनिया अपने health tonic बेचती है जिनमें health के नाम पर कुछ नहीं है बॉर्न बिता कॉमपलाउन, मॉल्टोवा हॉर्लिक्स, प्रोटीनेक्स ऐसे तमाम तरह के जो health tonics बिक रहे हैं डॉक्टर जेन के अनुसार इनमें किसी में भी health के नाम पर कुछ नहीं है और आप चाहें तो अपने बच्चे को चने का सत्तू खिलाएं, जो का सत्तू खिलाएं तो उससे जितनी health बनेगी आप 100 डिब्बे प्रोटीनेक्स के खिला लीजे कोई health नहीं बनने वाले 100 डिब्बे आप बॉर्न बीटा के खिला दीजे कुछ नहीं बनने वाला उससे और आप अगर एक डिब्बा बॉर्न बीटा का खरी देंगे, तो कम से कम 200-200 रुपए का है एक किलो का तो 200-200 रुपए का एक किलो बॉर्न बीटा खरीद के तो खाएंगे लेकिन किसी को आप कहिए कि मुंफली खाओ गुड के साथ तो नहीं खाएगा कोई रोज अगर गुड के साथ मुंफली खाएं तो जितनी प्रोटीन उससे मिलती है जितना कार्वो हाइडरेट उसमें से निकलता जितनी और दूसरी चीज़े हमको मिलती है उतनी 100 पैकिट बूस्ट खाने से नहीं मिल सकती लेकिन मुंफली का गुड के साथ खाने का परचार तो नहीं है लेकिन बॉर्न बीटा का परचार है और ये जो बॉर्न बीटा, मॉल्टोवा इन तमाम चीज़ों में मिलाते क्या है एक बार मैंने डॉक्टर जैन से कहा कि आपके पास तो ऑल इंडिया इंस्ट्यूट की इतनी बड़ी लेवरेटरी है आप जरा इसमें पता करिए कि ये मिलाते क्या है कैसे बनाते हैं बॉर्न बीटा तो उन्होंने तीन महीने के बाद मुझे एक लंबी सी चिट्थी बेजी उसमें हर एक के बारे में लिखा कि देखो बॉर्न बीटा कैसे बनता बॉर्न बीटा बनता है मुंग फली की खली से मुंग फली की खड़ मने मुंग फली के दाने में से तेल निकालने के बाद जो वेस्ट बचता है उससे बनता है बॉर्न बीटा मेरे गाउं में मुंग फली के तेल के निकालने के बाद जो वेस्ट बनता है उसको जानवर खाते हैं लेकिन हमारे देश में इंटेलिजेंट लोग वोई खाते हैं बॉर्ण वीटा के नाम को और आप बाजार में चले जाएए मुंग फली की खली आपको 20-25 रुपई किलो में मिल जाएगी गुजरात में तो उससे भी सस्ती मिलेग मैं तो मेरे गाओं की बात कर रहा हूं जहां मुंफली होती नहीं बिलकुल यहां तो सिंगदाना इतना होता है गुजरात में मुश्किल से 20-25 रुपई किलो में खली मिलेगी उसको वो बेचते हैं 200-200 रुपई किलो में और हम लोग तकनी की भाषा में कहते हैं वैल्यू कि अब किसी से आप पूछिए कि सब्सक्राइब कर रहे हैं और पूछिए और क्यों कि अंग्रेजी का नाम है और बड़ा भारी नाम है हॉर्लिक्स कहने में लगता है कि हाँ कुछ इंपोर्टिट जैसी चीज़ है उसमें कंटेंट क्या है कुछ नहीं उस पे लिखा हुआ है साफ साफ इट इस मॉल्टिड मॉल्ट माने ही होता है जो का सत्तू जो का सत्तू बजार से खरीद लीजे चने का सत्तू बजार से खरीद लीजे 20-25-30 रुपए किलो में मिलेगा लेकिन हॉर्लिक्स खरीदिये तो 160 रुपए में 1 किलो मिलेगा और ये जितने हेल्थ टॉ सिर्फ एक मेंटल सैटिस्फैक्शन है कोई हेल्थ नहीं है उससे लेकिन एक हजार करोड रुपए के हेल्थ टॉनिक से इस देश में बिखते हैं जानते हैं टेलिवीजन पर एक एडियोटिक एडवर्टिसमेंट आता एक छोटा सा बच्चा कूथते हुए आता कहता आए में इसका मानी क्या है मैं कॉमपलॉन का बेटा हूं और बच्ची कह रही है मैं कॉमपलॉन की बेटी हूं और कॉमपलॉन क्या है तिन का डिबबा अब आप तो डॉक्तर हैं आप जरा बताईए कि तिन के डिबबा के भी बेटा बेटी हो सकते हैं ऐसा कोई साइंस है दुनिया इसलिए बिक रहा है कॉम्प्लॉन इसलिए बिक रहा है बोर्नवीटा है है इसका नाम को एक तैंदुलकर वह कहता है अभृ के शक्ती बूस्ट ऐसे में है शचिन तैंदुलकर की शक्ती बूस्ट तो सचिन त्यंदुलकर की अम्मा को एक अच Rhitt Fuck शचिठी लिखिए उसका नाम है बोरिस बेकर सबसे ज़्यादा ताकतवर भी है उसकी लगाई हुई एस सर्विस 160 किलो मीटर प्रतिगंटे की रफतार से निकलती है माने ट्रेन भी जिस रफतार से नहीं जाती है उस रफतार से उसकी गैन जो मारता है वो जाती है कितनी पावर होगी उसके शॉट्स में और आप कभी भी बोरिस बेकर को देखिए खेल जब भी रुकता है पांच मिनट के लिए दो मिनट के लिए बैग मेंसे केला निकाल निकाल के खाता रहता हमेशा तो बोरिस बेकर को शक्ती मिलती है केला खाके केले में जितनी शक्ती है दुनिया के किसी भी हेल्थ टॉनिक में हो नहीं सकती लेकिन दुर्बा के क्या है कि इन चीजों का प्रचार इस देश की जनता में ना के बरावर है और इस देश की जनता जो है एक अजीब तरह की पैसिमिजम में जिन्दा है कैसे जिंदा है सब शहर में बूस्ट खिलाते हैं तो गाओं के लोग भी कहें कि हम भी खिलाईगे शहर में बच्चे को नेस्टम और सेरेलक पिलाते हैं तो गाओं की महिलाएं भी कहती हैं कि हम भी करेंगे क्योंकि वो मानते हैं कि शहर वाले बाबू जी हो गए हैं, इसलिये कि वो बूस्ट खाते हैं, इसलिये कि वो सेर रेलक और नेस्टम पिलाते हैं, इसलिए गाओं के लोग भी बाबुजी बनने के चक्कर में वो ही सब कर रहा है जो शहर के लोग कर रहा है और ये 100% इस देश के लोगों की इग्नोरेंस है और ये इग्नोरेंस बिना पढ़े लिखे लोगों में होती तो मेरे समझ में आता कि ठीक है लेकिन सबसे ज़्यादा ये इग्नोरेंस जो है वो पढ़े लिखे लोगों में है जो डिगरी होल्डर है जो कहीं से पिएचडी करके निकले है जिनोंने साइंस पढ़ा है वही आज सबसे ज़्यादा अनसाइंटिफिक हो गए है और तब ऐसी इस्तिती में आप पूछेंगे कि हम चाकरें मैं आपसे बहुत उम्मीद लेकर आया हूँ आप इस देश के लोगों की दुखती हुई रग और दुखती हुई नस्टीक करते है डॉक्टर पर जितना भरोसा होता है किसी पेशन्ट को उतना किसी दूसरे पर नहीं होता डॉक्टर ने जो कहा वो पेशन्ट के लिए ब्रहमवाक्य हो जाता डॉक्टर ने अगर कह दिया कि ये दवा तुमको तीन बज़े खानी है तो दुनिया जहान में कुछ भी हो जा वो तीन बज़े ही खानी है और अगर जरा आगे पीछे हो गया और उस दवा का कोई भी साइड इफेक्ट हो गया तो मरीज ये मानेगा कि मैंने देर में खाई ये इसलिए हुआ है वो ये नहीं मानेगा कि डॉक्टर से भी गलती हो सकती है कभी तो इस देश में जाने अन जाने आप लोगों की बड़ी प्रतिस्था है मरीजों के मन में और आप लोगों की जब ये प्रतिस्था है तो अकसर क्या होता है समाज में जब बड़े परिवर्तन होते हैं तो उन बड़े परिवर्तनों को जब बड़े लोग शुरू करते हैं तो नीचे के लोग फिर उनी को फॉलो करना शुरू करते हैं तो आप से मैं बड़ी भारी उम्मीद लेकर आया हूँ कि इस बड़े परिवर्तन के काम में आप मेरी मदद करें तो आप पूछेंगे क्या मदद करें सबसे पहली और सबसे आसान मदद जो आप कर सकते हैं इस काम में वो ये कि जो विदेशी कमपनियां हिंदुस्तान की सरकार पर दबाव डाल कर हमारा पेकेंग टैक्ट बदलवा रही हैं उन विदेशी कमपनियों की दवाएं लिखना आप बंद कर दीज़ें मातमा गांदी ये कहा करते थे कि जब दुश्मन से लड़ाई लड़नी होती है तो दुश्मन को सहयोग देना बंद करते हैं सबसे पहले वो अक्सर कहा करते थे अपने जो कारे करता थे कि बापू युद्ध कैसे लड़ा जाता है तो गांदी कहते थे कि मैं तो आहिंसा वाला आदमी हूँ लेकिन उनसे बढ़िया युद्ध की रलनीती बनाने वाला भी इस देश में कोई नहीं था वो कहते थे कि युद्ध लड़ने से पहले ये प्लानिंग बनाई जाती है कि दुश्मन को सामगरी कहां से आ रही है उसको रसद कहां से आ रही है उसको सामान कहां से मिल रहा तो दुश्मन को जहां से सामगरी आती है जहां से रसद आती है अगर वो सप्लाई लाइन काट दी जाए तो दुश्मन सबसे जल्दी परेशान होगा और सबसे जल्दी हारेगा तो आज ये जो मल्टिनेशनल कमपनिया है जो हमारे देश की सरकार पर दवाव डाल कर और हमारे राजनेताओं को भरस्ट करके वहां करोरों करोरों की रिश्वत बाटकर अपने फाइदे के लिए हमारा पेटेंट चेक्ट बदलवा रही है इन कमपनियों की सप्लाई लाइन आप काट सकते हैं और उसका बड़ा आसान काम है कि आप इन विदेशी कमपनियों की दवाएं लिखना बंद कर दीजे जो फाईजर के ब्रेंड नेम है वो आपको मैं दे ढूँगा सेंडोस के ब्रेंड नेम है मार्केट मैं आपको दे दूँगा सीबागाई की के दे ढूँगा जो smith line become है ऐसी 10-15 बदमाश कमपनिया हैं जो सबस्यादा दवाव डाल रही है तो इन कमपनियों को सबक सिखाने का हमारे हाथ में क्या अस्त्र है सरकार करेगी नहीं करेगी ये बहस दूर की है हम लोग पारलेमेंट पर भी दबाव डाल रहे हैं कि वो कानून पारित ना हो और अगर पारलेमेंट से नहीं हुआ तो बहुत अच्छा है लेकिन अगर पारलेमेंट बिग गया तो उसकी कोई गारंटी नहीं है हमारे पास तब आप अगर फैसला करें कि पार्लिमेंट बिख क्या है बिख जाने दीजे हम तो नहीं बिखें हमारे उपर तो कोई यह फोर्स नहीं कर सकता कि नहीं नहीं आप फाइजर की ही दवा लिखिए या आप सेंडोज की ही लखिए या सीबा गाईगी की ही लखिए या स्मिथ लाइन बीकम की ही लखिए ये तो आपका अपना फैसला है आपके अपने हाथ का फैसला है और एक दूसरी जानकरी और दे दू कि हिंदुस्तान में कमपनियां बेस्ट क्वालिटी की मेडिसिन्स ब कम नहीं है तो हिंदुस्तान की तमाम ऐसी कमपनिया हैं जिनकी बनाई हुई दवाएं दुनिया की किसी भी कमपनी से टक्कर लेती हैं क्वालिटी में तो आप अगर एक छोटा सा फैसला करें और आपका ये पूरा एसोसियेशन ये फैसला करें कि हम छूपी अमेरिकन मल्टी तो हम इन कमपनियों का विरोद करते हैं और विरोद स्वरूप आप इदेश कुण का बहिशकार करेंगे मानकी में उनकी दवायं लिखना बंद कर देंगे तो एक एक विदेशी company की जमीन उखड़ जाएगी इस देश कोई भी दवा उनके मैड वो जो representative होते हैं वो बेच नहीं सकते यह मैं guarantee से कहता हूँ कोई भी company चाहे जितने representatives लगा दे चाहे जितना advertisement करे जब तक doctor prescribe नहीं करेगा उसकी दवा बिक सकती बाजार में तो आप एक फैसला तो यह करें और यह इस लिए कि देश के लिए यह बहुत जरूरी है इस समय अगर विदेशी company को हमने चुनोती नहीं दी और यह patent act अगर लागू हो गया तो आने वाला समय बहुत खतरनाक होने जा रहा है station हमारी आखों के सामने हमारे लोग मरेंगे और हम उनको बचा नहीं पाएंगे क्योंकि दवाओं पर मॉनोपली होगी कमपनियों की हमेशा यह कहा जाता है कि जो गलत काम है उसको अगर शुरू में ही बंद कर सकते हैं कौन कौन सी विदेशी कमपनियों की दवाएं हैं वो लिस्ट मैं आपको दे दूँगा मैं एक लिस्ट बना रहा हूँ अभी वो फाइनल नहीं हो पाई है हो सकता है अगले पंदरे बीस दिनों में वो फाइनल हो जाए तो वो लिस्ट आपको मिल जाएगी और आप उसकी मदद से यह कर सकते हैं एक दूसरा निवेदन कि जो काम हमने कर लिया है हिंदुस्तान में जो इर्रैशनल और इलिजर्ट मेडिसिंस बिक रही है सारे देश में जो काम्बिनेशन इस देश में बैन कर दिक रहे हैं किया है जेसो क्लौरें फम smiles and rhythm इस देश में इतना जबर्जस्त है कि किसी भी ड्रग कंट्रोलर को और किसी को खरीदना बहुत आसाने इस देश में तो धडलने से वो चल और ऐसे कई सामान ने जनता को उसकी जानकारी नहीं तो मैं आपसे दूसरा निये निवेदन करना चाहता हूं कि जो इर्रैशनल और इर्रेलिवेंट ड्रग्स हैं मेडिसेंस हैं उनको आप गलती से भी कभी मत लिखिए उसकी लिस्ट अभी मेरे पास है और आपके मेरे व्याक्यान खतम ह होने के बाद एक चोटी सी पुस्तिका आपको दी जाएगी 25-30 पन्ने की पुस्तिका है उसमें आधे हिस्से में वो पूरी लिस्ट दी हुई है कि कौन कौन सी दवाएं हैं जो दुनिया के किस-किस देश में बेन हैं क्यों बेन हैं उनके साइड इफेक्ट एक जगे लिख स्क्राइब न करें और लोगों को कहें कि ये दवाएं खाना अपने सरीर के साथ खिलवार करना और तीसरा एक चोटा सा निवेदन मेरा है कि कभी भी गलती से कोई भी हेल्थ टौनिक किसी मरीज को ना लिखुए मैंने ऐसे दरश्च देखें अपनी आँखों के सामने आज विखुए मुझी नशीन हालत का व्यक्ति कुली जो आया मेरे पास घड़े होने की हैसित नहीं थी पेर उसके कपकपा रहे तो मैंने कहा कि तुम तो इतने कमजूर हो गए तो उसने कहा बाबूजी तीन महीने समय बीमार हो तो मैंने कहा पीमारो तो कर क्या रहे हो तो जो ठीक से भोजन नहीं कर पाता, ठीक से दो समयका उसको भोजन नहीं मिलता, फुल न्यूट्रिशनल वैल्यू वाला, ठीक से उसको दूद नहीं मिलता, ठीक से भाकरी नहीं मिलती, ठीक से सबजी और दाल नहीं खा पाता, उसको किसी डॉक्टर में हेल्थ टॉनिक पेसक्र के गोल के और कुछ नहीं है उसमें क्योंकि ऐसे बहुत सारे हेल्थ टॉनिक बजार में दिख रहे हैं जिन में कुछ नहीं है खुद CDRI की लिबरेटरिय हमारे लखनव में Central Drug Research Institute उन्होंने लास्ट एर एक लिस्ट डिकलियर की थी उसमें 84 टॉनिक्स के नाम थे और उसमें CDRI के साइंटिस्टों का कहना है कि इन में कुछ नहीं है सिवाए चीनी और पानी के घोल के उसकी है अपनी उस पुस्तक में कि कौन कौन से ऐसे हल्थ टॉनिक है जिन में कोई हल्थ नहीं है तो तीसरा नेरा आपसे निवेदन है कि जब भी कोई मरीज आपसे कहे कि डॉक्तर सहाब ताकत के लिए कोई टॉनिक लिख दीजिए तो आप उसे कहिए कि भीया जितने पैसे का तुम टाकत का टॉनिक खरीद के खाओगे उतने पैसे का दूद पीलो खरीद कर तो शायद कुछ शक्ती आजाएगी उतने पैसे का केला खरीद कर खालो उतने पैसे का दलिया खरीद कर खालो उतने पैसे की मूं की डाल का पानी पीलो तो शायद तुम में शक्ति आ जाएगी तो जब आप कहेंगे तो आपकी बात का असर होगा और वो कहेगा कि हाँ डॉक्टर साथ कह रहे है इसका माने इसमें कोई गंबीर बात है मैं कहता हूँ राजी बाई दिक्षित कह रहे हैं तो वो कहता है आप क्या जाना है इसके बारे में और जब आप कहेंगे उसी बात को तो वो कहेगा कि हाँ डॉक्टर साब कह रहे हैं इसलिए इसमें कोई गंबीर मतलब है तो मेरा तीसरा छोटा सा निवेदन है आप से कि आप किसी भी मरीच को गलती से भी हेल्थ टॉनिक प्रेसक्राइब न करें जो नैचुरल फूड्स हैं जो और्गेनिक प्रॉड़क्स हैं इस देश में चावल है, गेहू है, डाल है, फल है फलों के रस हैं, सबजियां हैं सबजियों से मिलने वाले जो नैचुरल तत्तों हैं उनको आप जितना जादा से जादा कहें कि भई इतने ही पैसे का आप अमरूत खालो सफरचंद खालो, केला खालो तो तुमको जादा शक्ती मिल जाएगी उतने का तुम हॉरलिक्स क्यों खा रहे हो तो एक तीसरा निवेदन आप से ये है और चौथा और आखरी निवेदन कि कभी भी कोई मा अपने बच्चे के लिए आप से कहे कि हमारे बच्चे के लिए आप बेबी पाउडर प्रेस्क्राइब कर दीजे तो उसको आप कहिए पूरी द्रड़ता से कि आप अपना दूद पिलाइए वो बच्चे के लिए सबसे अच्छा तो आप जब कहेंगे इस बात को तो शायद इस देश के मरीजों में और इस देश के लोगों में कुछ चेतना का प्रसार होगा हम लोग तो ये कर ही रहे हैं लेकिन आपका मदद और आपकी सहियोग अगर हमको इस काम में मिल जाए तो इस काम में तेजी आ सकती है तो हम एक तरफ तो तमाम मल्टी नेशनल का बॉयकॉट करा रहे हैं कॉल गेट, क्लोज अप, सिवाका, फॉरहंस, पेपसी, कोकाकॉला लेकिन इसी के साथ-साथ ये दवा बनाने वाली बदमाश कंपोनियों का भी बॉयकॉट अगर होना शुरू हो जाए तो ये काम और दो गुनी तेजी से सारे देश में चल सकता और एक नहीं तरह की जागरती और चेतना इस देश के लोगों में आ सकती है तो उतना ही निवेदन और उतनी ही आपसे विनती करने आया था एक जरूर मैं आपसे कह सकता हूँ कि हम लोग बहुत इस तरह का रिसर्च वर्क करते रहते हैं हमारे पास पूरी अपनी एक टीम है और उसमें तीन यंग एज के डॉक्टर जो अभी भी MBBS और MS और MD करके निकले लाहबाद के Medical College और उन्होंने फैसला किया है कि अब जीवन में वो प्रैक्टिस नहीं करेंगे इसी काम में हमारी मदद करेंगे तो उन तीनों डॉक्टरों की मदद से हमारे पास जितना literature आता है WHO का जितना literature एमस से आता है ICMR के बहुत सारे जर्णल्स आते हैं और ऐसी दूसरी तमाम देशों की reports और research material हम लोगे कठा करते रहते हैं उसको हम सरल भाशा में साधारन भाशा में transcribe करके लोगों तक पहुचाने का भी काम करते हैं और वो हमारा इस तरह का material छपता है हमारी एक पत्रिका निकलती है उसका नाम है नई आजादी उसमें हर दो महीने तीन महीने पर इस तरह के research material हम reproduce करते रहते हैं तो आप उसको मंगवा सकते हैं उसको subscribe कर सकते हैं और वो अगर आपके घर आपके क्लिनिक पे आने लगे हर महीने तो उसमें ऐसी बहुत सारी माहितियां आपको मिलेंगी जो आप दूसरे लोगों तक उन माहितियों को transfer कर सकेंगे और इस देश में एक चेतना निर्मान के काम में लग सकेंगे जब भी कोई देश में बड़ी क्रांती होती है तो वैचारी क्रांती सबसे पहले होती है इस वैचारी क्रांती में अगर आप हमारा थोड़ा भी सहयोग करें तो आपका बहुत-बहुत शुक्रिया बहुत-बहुत धन्यवाद कुछ प्रशन आये हैं एक-एक करके मैं जवाब देने की कोशिश करता हूँ. एक प्रशन है कि मल्टिनेशनल कमपनिया भारतिये कमपनियों को दवाने के लिए मरजर कर रही है. आपस में एक दूसरे से समझोते चल रहे हैं, जॉइंट वेंचर चल रहे हैं, कॉलिबरेशन चल रहे हैं. कई कमपनि बचाने के लिए मरजर कर रही हैं. वैसे इन कमपनियों को बुलाया जाता है और यह कहा जाता है कि यह कॉम्पुटिशन बढ़ाएंगी. लेकिन आने के बाद वो वास्तम में मरजर करके कॉम्पुटिशन खतम करती हैं, मोनोपुली बढ़ा लेती हैं. उससे उनके अपने रेगुलेशन था, MRTP का रेगुलेशन था, तो फेरा और MRTP रेगुलेशन के चलते कोई भी कमपनी आपस में किसी दूसरे से मरजर नहीं कर सकती थी. फेरा भी खतम कर दिया, MRTP भी खतम कर दिया. तो अब उनका बहुत तेजी के साथ मरजर चल रहा है. फिर भी हमने उम्मी में डाला है. उस पर अभी डिवेट होना बाकी है. वो पारित होगा कि नहीं, यह मैं नहीं जानता. लेकिन वो बिल बन गया है, उस पर डिवेट होईगी. अगले सेशन में जब पार्लेमेंट चलेगा तो डिवेट होगी. और डिवेट हुई तो वो पारित भी हो सकता है. और पारित अगर हो गया तो यह जो मरजर हो रहे हैं यह रोक जाएंगे वो मरजर को रोकने के लिए ही इस तरह का एक बिल हम लोगों ने पिछले छे महिने में पार्लिमेंट पे दवाओ डलवा के कुछ चैंपीज को मॉबलाइज करके बनवाया है और उसको लागू करवाने की कोशिश कर रहे हैं दुनिया में भी दूसरे बड़े देशों में यह मरजर का काम चल रहा है और वहां भी उनकी सरकारें इस मॉनोपली को रोकने के लिए मरजर को तोड़ने के प्रोग्रेम्स बना रही है अमरीका में भी इस तरह का एक कानून अभी पार्लिमेंट पे इंट्रोड्यूस किया ब्रिटेन में भी ऐसा ये कानून तौनी ब्लेर ने प्राइम मिनिस्टर बनने के बाद अपने पार्लिमेंट में इंट्रोड्यूस किया क्योंकि वहां भी ये प्रॉब्लम हो रही है कॉलिबरेशन की मरजर की कार्टिलाइजेशन की तो हम हमारी कोशिश कर रहे हैं अब उसमें सफलता कितनी मिलती है ये वक्त बताएगा दूसरा ये प्रशन है कि डॉक्तर सहाब मैंने कहा था कि आप हेल्थ टॉनिक और बेबी पाउडर प्रेस्क्राइब ना करें तो किसी भाई किसे इस समय खतम हो गई है कुछ दिन के बाद वह रीप्रिंट हो रही है वह अब तक कई लाग छप चुकी है और सारे देश में हमने बांटी है तो वह अभी खतम हुई है इलहाबाद में गया भी था लेकिन थी नहीं इसलिए ला नहीं पाया हफते दस दिन में वह छप ज क्या है और मार्केट में किस दाम पर विक्रा और उतना ही निउट्रिशनल वैल्यू के लिए आप 2-5 रुपए खर्च करके किसी औरगेनिक चीज को खाएं तो उतनी ही निउट्रिशनल वैल्यू उससे आपको मिल रही है जैसे मैंने का मुंगफली का दाना सिंग दाना कर उसने हमने कुछ नहीं किया ऑल इंड्या इंट चू अफ मेडिकल साइन्स का जो नीउट् लागू होगा तो मैंने आपको बताया कि प्रॉडट्ट पेटेंट अगर लागू होगा तो प्रॉसेस पेटेंट उसमें इनहरेंट होगा अभी प्रॉसेस पेटेंट अपने आप में इंडिपेंडेंट है तो प्रॉडट्ट पेटेंट यह जरूरी नहीं है कि प्रॉसेस प अगर एर बी बदल जाएं तो प्रॉडर्ड बी बदल जाए वह बकुछ के और और ऑिसकी बाड़ी Deswegen और कई बात है तश्णीन लिए जानते हैं इसको नहीं भूँ है उसकी कोई बहुत नहीं होत्रіш कमपाउंज से इसलिक नंहीं बहुत अच्छे और कई बार में great function ग्राइब वाटर नहीं बिकता वाटर वरीज कंपाउंड नहीं बिकता इस तरह का कोई प्रोड़क यॉरॉप में नहीं बिकता सेंट्रल यॉरॉप में तो पिछले 20-25 साल से बैन और इसलिए उन्होंने बंद किया है कि उसके साइड इफेक्ट उनको बहुत तेजी से मिलें कई बार तो उसमें अफीम डालना शुरू कर दिया था कुछ कंपनियों ने तो अब उसको कैसे चेक किया जाए तो वहां की सरकार ने बैनी कर दिया उसको तो मुझे लगता है कि आप जानते हैं तो दश्मूला रिस्ट प्रेस्क्राइब करें तो उससे ज्यादा अच्छा रहे हैं वोट इस दा अल्टरनेटिव फॉरे मदर कूंट प्रोड्यूज मिल्क और हर चाइब यह बहुत रेरेस्ट केस होता पूरे यूनिवर्स वैरी वैरी रेर ऐसा शायद ही कभी होता है कि जिस मा का बच्चा हो और उसको दूद नहों प्रकरती ने कुछ ऐसी व्यव यह बहुत रेर कोई केस होता है जिस मा के बच्चा हो और उसको दूद नहों तो ऐसा केस मुश्किल सा सौ में कोई एक मिलेगा आपको तो वैसी इस्थती में भी आप उस बच्चे के लिए बेबी पाउडर तो बिलकुल प्रेस्क्राइब ना करें आप उसको गाए का दू थोड़ा बहुत अगर चाट सके और कुछ नहीं खा सकता है बच्चा तो शुद शहद हनी हनी से बढ़िया दूसरा कोई प्रॉडक्ट नहीं है जो बच्चा दूद ना पी सके जिसकी मा को दूद ना हो उस बच्चे को अगर आप सिर्फ शहद चटाते रहिए तो उतना ही स्टाउट बनेगा जितना मा का दूद पीने से बन सकता है तो यह बेस्ट आपके पास विकल्प है जब आप किसी को कह सकते हैं एक प्रशन है प्रशन नहीं है वो किसी भाई ने अपनी ही बात कही है यदि मल्टिनेशनल कंपनियों की फिजूल दवाईयां लिखना बंद क कर देंगे तो यह बड़े बड़े गिफ्ट यह पिक्निक यह फॉरेंट टूर कौन कराएगा तो इसके बारे में कोई टिपणी नहीं करना चाहाता आप खुद इंटेलिजेंट हैं आप अपनी स्थिती के बारे में खुद अंदाजा लगा सकते हैं कि आप उनकी गिफ्ट सुईकार करें और इस देश का नुकसान करें और इस देश का नुकसान करें इस देश में दुरभा कि क्या है कि कुछ market काiosis दाइरे और क्लेंडर देए इस है में डॉक्टर साथ दवा लिखना चालू कर देता है तो सबसे आसानी से विचारा चला जाता है डॉक्टर उनके पाले में तो यह तो आप अपने मन को थोड़ा मजबूत बनाएं तो इसमें से बाहर निकलने का रास्ता आ सकता है तो प्रेस्क्राइब हेल्स टॉनिक वेर अगर खाय तो बैस्ट चवन प्राश दे सकें बहुत अच्छा नहीं है तो शुद्ध आवला ही उसको खिलवा दीजिए वही उसके लिए सबसे बड़ा हेल्फ टॉनिक है तो कोई जरूरी नहीं है कि ट्यूबर क्लोसिस के पेशेंट को भी आप हेल्फ टॉनिक ही दें अब तक हिंदुस्तान में क्या है कि जो माइक्रो आर्गेनिजम होते हैं और एग्री कल्चरल पूरा का पूरा टेक्नॉलजी जितनी है वहां कोई पेटेंट नहीं है ना प्रॉसेस पेटेंट है ना प्रॉड़क्ट पेटेंट और आयुर्वेद की जितनी दवाएं हैं व इसमें माइक्रो और्गेनिजम को भी पेटेंटेबल माना जा रहा है और इसमें ना सिर्फ माइक्रो और्गेनिजम को पेटेंटेबल नहीं होती है अब लेकिं दो कैसा हूए है अमरीका की एक कंपनी है उसने नीं के थरे फॉर प्रोसेस पर पेटन्ट कराया ऑप क्लेंच करते हैं कि हमने नीम का इन्वेंशन किया अब दुनिया में कोन बेवकूफ साइन्टिस्ट आ जो यह कहेगा कि इसनेते इसलिकिया नृ도 Toney Larson जिस देश में रहता है वहाँ Nים का पिड़ नहीं होता अमरीका में Nים नहीं होता लेकिन Toney Larson क्लेम कर रहा है यकि मैंने Nים का invention किया तो उसके ऊपर case किया है हम लोगों ने ये जो आज़ादी बचाओ आंदोलन बनाया है इसके साथ साथ हम लोगों ने एक third world network भी बनाया जैसी पिटाई हमारी हो रही है मल्टीनेशनल के द्वारा वैसी पिटाई कई गरीब देशों की हो रही है ब्राजील है नाइजीरिया है चिली है कोस्टारिका है कोलंबिया है तमाम देश हैं जो गरीब देश हैं और मल्टीनेशनल से पीडित हैं उनसे सोचित हैं तो उन 33 देशों को मिला कर हम लोगों ने एक थर्डवर्ड नेटवर्क बनाया तो उस थर्डवर्ड नेटवर्क की तरफ से एक पिटीशन हमने अमरीका के कोट में फाइल किया है नीम के पेटेंट के खिला उसमें अभी बह कारने अमरीका के कोट में ये सिद्ध किया कि हिंदुस्तान में हजारों साल से हल्दी को दवा के रूप में इस्तेमाल करने की परंपरा रही है चरक में शुष्रुत में और हरित सहिता में हिंदुस्तान के जो तीन बड़े गरंथ हैं मेडिसिन के सिस्टम के इन तीनों में ہلدی کے جتنی properties medicinal properties के बारे में जानकारियां थी वो सब American court में जब दी गही तब American court ने हलदी के patent को reject किया तो हलदी का patent अभी reject हो गया हो सकता नीमका भी हो जाए वो case अभी भी चल रहा दूद के बारे मैं मैंने कहा लेकिन dूद में भी मिलावट है तो क्या करेंगे सबसे अच्छा है गरम पानी पीजी है फिर दूद छोड़ कर एक प्रशन है कि आजादी की सुरक्षा के लिए आपके पास रास्ट्री इस तरपर क्या कारिक्रम है मैं मान रहा हूं कि इस देश में रास्ट्री इस तरपर अगर आप सामाने आदमी को ये बत अब वही एंडरॉन सबसे लाडली कमपनी है महारास्ट्र सरकार की जिसको वो गोद में उठाके सारे देश में घूम रहा हैं तो कल तक जो राश्ट्री सुरक्षा के विरोध में थी कमपनी अब वो अचानक से रास्ट्री सुरक्षा की जिम्मेदार कैसे हो गई सीधी सी समयाद है करोड़ों रुपय की रिश्वत वह यह करोड़ों रुपय वह भी खा रहे हैं जो आपको राश्ट्रवादी मानते नहीं कि जो रास्ट्रवादी मानते हैं उनकी मी रह ढूरें लिए तो इसलिए रास्ट्री सुरक्षा को खत्रा तो राजनेतिक पार्टियों से है मल्टीनेशनल से साधार आदमी से नहीं तो ये जो रास्ट्री सुरक्षा को खत्रा पैदा हो गया है राजनेतिक पार्टियों से और बड़ी बड़ी कमपनियों से तब आप इमानदारी से लोगों से कहिए कि देश की सुरक्षा को खत्रे में डाल कौन रहा है या तो इस देश के राजनेता और या इस देश में मल्टीनेशनल कमपना है एक तरफ हिंदुस्तान के लाखों नौजवान है जो बॉर्डर पर पाकिस्तान के बॉर्डर पर तीन साड़े तीन डिगरी सेंटीग्रेट टेंपरेचर जहां रहता और निगेटिव तो माइनस नाइन तीन माइनस ट्वन्टी पे पहुंच जाता तो जहां माइनस नाइन तीन माइनस ट्वन्टी डिगरी सेंटीग्रेट टेंपरेचर हो खून भी बरफ की तरह से जम जाता हो वहां हिंदुस्तान की एक एक इंच जमीन की रक्षा करने के लिए एक एक नौजवान अपने प्राणों को बलिदान कर रहा है और दूसी तरफ हिंदुस्तान की राजनेता देश को बेचने में लगे तो देश की सुरक्षा तो इसलिए खत्रे में तो आप इस देश को इन गरप्ट राजनेताओं से बचाने का अभियान शुरू करिए और उसमें इमानदारी से कहिए आप किसी पारटी के पक्ष में खड़े होकर कहेंगे तो आपकी बात पर अब कोई भी विश्वास करने वाला नहीं है क्योंकि महरास्ट्र में सब ने देख लिया कि जो लोग एन्रोन का विरोध करते थे वही एन्रोन को लेकर आए इसलिए अगर आप पारटी के पक्ष में जाकर खड़े हो गए तो आप कुछ नहीं कर पाएंगे राश्ट्र के पक्ष में खड़े होकर जब आप यह दलील देंगे तो पारटी रहे या न रहे बाल में जा या चूले में सत्ता रहे या न रहे देश रहता है राश्ट्र रहता देश पारटीयों से बड़ा होता देश व्यक्तियों से बड़ा हो आप पार्टियाँ बनती हैं बिगड़ती हैं अगर एक बार देश बिगड़ गया तो जल्दी बनने वाला नहीं इसलिए आप पार्टियों का धामन चोड़कर देश की बात कर शूरू कर करना इए तो इस देश की रास्त्री सुरक्षा की बात आप कर पाएंगे और और ये सबसे बड़ा राश्प्री कारिक्रम है कि हिंदुस्तान की सबसे जादा असुरक्षा इस समय है उन विदेशी कंपणियों के कारण जिनके साथ CIA के एजेंट्स आए बहुत कम लोग जानते हैं कि पैपसी कोला के जो सबसे बड़े अधिकारी हैं इस देश में वो CIA के एजेंट्स है और ये मैंनी कहता हमारे देश की सबसे बड़ी एजेंसी है रो रिसर्च एंड एनलिसिस विंग उसने तीन रिपोर्ट तयार की हैं सीक्रेट रिपोर्ट हैं उन में से एक रिपोर्ट तो हमारे हाथ में लग गई थी और हमने हमारी पत्रिका में छापी भी थी बाद में उसमें हंगामा हुआ कि ये रिपोर्ट लीक कैसे हो गई तो देश के हितकी द्रस्टी से वो रिपोर्ट लीक हुई तो रो ने ये कहा है कि जितनी विदेशी कम पनियां आ रही हैं ये अपने साथ CIA के एजेंट्स लेकर आ रही हैं और मैं आपको एक दूसरी जानकरी दूँ पैपसी कोला जब यहां आया तो उसने सबसे पहला अधिकारी हिंदुस्तान में किसको बनाया अपना हिंदुस्तान की आर्मी के जो चीफ रह चुके हैं जर्नल बियन शर्मा उनके छोटे भाई जो खुद आर्मी में एक बहुत बड़े ऑफिसर थे वो अभी पैपसी कोला में नौकरी कर रहे हैं मने जिस आदमी को हिंदुस्तान के सारे टॉप सीक्रेट मालूम है वो आदमी अब परदेशी कंपनी में नौकरी कर रहा है इस तरह से हि अमेरिकन एजेंट्स आए हैं इनके साथ यह कंपनियां अकेली नहीं आई वही एक तरीका हो सकता है इस आंदोलन को आगे बढ़ाने के लिए कोई भाई है जो मुझसे मिलना चाहते हैं जरूर मिलें आपका स्वागत है इसमें एक चिठी है कि आपके विचार का हम प्रचा नहीं समस्ता हूँ दुर्भाग इसे जितनी विदेशी कंपनी इस देश में आती है कोई भी कंपनी टेक्नालोजी लेकर नहीं आती और जब-जब हमको किसी टेक्नालोजी की जरूरत होती है तब-तब हमको दुनिया के तमाम देश मना कर देते जैसे मैं आपको उधारन द आट तो वह यह कहा करते थे कि हिंदुस्तान 21 वी temp जायेगा जब सुपरः कंप्यूटर आएगा तो सुपरः कंप्यूटर हमारे देश में तो था का का दूसरा भारत को क्रायोजनिक इंजन चाहिए अमरीका का तो रोनाल्ड रीगन जो उस समय प्रेसिडेंट थे अमरीका के उन्होंने साफ साफ मना कर दिया उन्होंने का ना तो हम आपको सुपर कंप्यूटर देंगे और ना ही हम आपको क्रायोजनिक इंजन देंगे राजी उगांदी गए थे बड़े उत्साह के साथ और रोता हुआ चहरा लेकर वापस देश में लोटे फिर उसके बाद कुछ साइन्टिस्टों ने उनको सुझाओ दिया कि आप रूस से मांग लीजिए तो एक दिन रूस के सामने पहु सही अमरीका को पता चला कि रूस से क्रायोजनिक इंजन मिलने वाला है तो अमरीका ने रूस को ब्लैक लिस्टिड कर दिया और रोनाल्ड डीगन ने धंकी दी बॉरिस यलस्तिन को कि अगर आपने अपना क्रायोजनिक इंजन भारत को बेचा तो अमरीका आपकी खैर नहीं काउंसल आफ साइंस और इंडस्ट्रियल रिसर्च के वैग्यानिकों की तो उसमें राजीव गांदी ने अपना दुख्डा रोया हिंदुस्तानी वैग्यानिकों के सामने तो हमारे देश के बहुत सीनियर साइंटिस्स में उनका नाम नहीं ले सकता क्योंकि अभी भी वो लेकिन डरते डरते उन्होंने सुपरकंप्यूटर बनाने का प्रॉजेक्ट दिया पूना की एक एजनसी है सीडेक सीडेक हमारे सीएसायार का एक सिस्टर कंसर्न तो सीडेक के साइंटिस्टों को प्रॉजेक्ट मिला और सीडेक के साइंटिस्टों ने रात दिन मेहनत करके तीन साल में पहला सुपरकंप्यूटर बना दिया उसका नाम है परम जो परम नाम का सुपरकंप्यूटर है उसी की क्रपासे आप रोज आँखों देखा मौसम का हाल सुनते हैं टेलिविजन के और आज इस साल वही सीडेक परम से तीन गुना जादा ताकतवर और तीन गुना जादा तेज चलने वाले सुपरकंप्यूटर बना चुका है और अगले साल तक वो इस देश में फंक्शन करना शुरू कर देंगे और ये जितने सुपरकंप्यूटर बने हैं ये 100% इंडिजनस हैं एक भी सामान उसमें किसी विदेशी कंपणी का नहीं लगा और कोई भी विदेशी कंपणी उनको बनाने के लिए नहीं आई इस देश तो कोई भी विदेशी कंपणी आपको एडवांस टेकनोलोजी देने नहीं आती ये आप जान लीजे और दूसरा उधार नदू हिंदुस्तान में जितनी मिसाइल बनी हैं हमारे पास अगनी है प्रत्वी है त्रिशूल है बान है और अब हमारे हाँ हम बैलेस्टिक मिसाइल बनाने जा रहे हैं धाईजार किलोमीटर की मार करने वाली जमीन से हवा में जमीन से जमीन पर और हवा से हवा में 3 तरह की क्वालिटी की मिसाइल अभी बनने जा रही है इस साल तक लॉँच हो जाएगी और वो बनाई है DRDO ने डिफेंस रिसर्च डवलप्मेंट और्गनाइजेशन के साइन्टिस्टों ने 100% इंडिजनस हैं सब एक भी पैसे की टेक्नॉलजी उसमें विदेशी नहीं है कोई भी परदेशी कंपनी नहीं आई उसकी टेक्नॉलजी हमको देने के लिए तो जितनी टेक्नॉलजी है एडवांस वो हम खुद बना रहे हैं तो परदेशी कंपनी क्या देने के लिए आई है टमाटर की चटनी मैगी होटन स्वीट टेमेटो चिली सॉस आम का अचार आलू का चिप्स पटेटो चिप्स रफल्स और होस्टेस का केटबरीस की चॉकलेट नैसले की चॉकलेट माने जिन चीजों को बनाने में कोई टेक्नॉलजी नहीं है जो जीरो टेक्नॉलजी के आईटम है उनी को बनाने के लिए मल्टिनेशनल आएं कोई भी हाई टेक आईटम देने के लिए आपके देश में नहीं आया एक प्रश्न है मुंबई के पत्रकार आपके बारे में गलत बचार करते हैं, वो तो महत्मा गांदी के बारे में भी करते थे, महत्मा गांदी को भी लोगों ने नहीं छोड़ा था, और मैं आपको नाम लेके कहूं, इस देश में एक बहुत बड़ा पत्रकार हुआ करता था, छोड़िये उसका नाम नहीं लेता, नहीं तो गलत फहमी हो जाए। गांदी जी के बारे में वो आदमी क्या-क्या नहीं लिखता था। मैं आपको उसके लिखे हुए कटिंग्स दे सकता। उस जमाने में दो-तीन बड़े अक्वार निकलते थे। एक था हिंदुस्तान टाइमस एक था टाइमस ओफ इंडिया। तो हिंदुस्तान टाइमस और टाइमस ओफ इंडिया में कोई एक सब्ता ऐसा बाकी नहीं जाता था। जब गांदी जी के बारे में वो पत्रकार ना लिखता हो। क्या-क्या नहीं लिखता। गांदी जी के चरित्र के बारे में, गांदी जी की हिपोक्रेसी के बारे में, गांदी जी को इडियोटिक कहा करता था, सब बातें कहता था, लेकिन गांदी जी ने कभी भी उस आदमी को अपनी लेखनी से जवाब नहीं दिया। अक्सर लोग कहा करते थे कि बापू आप अजीब आदमी है एक आदमी है जो रोज आपको डंक मारता है रोज आपको उकसाता तो गांदी जी कहते थे कि तुमने एक कहानी नहीं सुनी एक रिशी थे तो बिच्छु था वो रोज डंक मारता था रिशी को रिशी विचारे शा हो जाएगा और फिर मैं काउंटर अटेक करना शुरू कर दूंगा तो खाम-खां जो आदमी को कोई नहीं जानता वो आदमी सारे देश में चर्चित हो जाएगा कि राजीव दिक्षित ऐसे आदमी पर अटेक कर रहा है वो आदमी अन्य ससरी क्यों चर्चित बनाए हम उसको तो ठीक है बहुत सारे लोग हैं जो इस तरह की बाते करते हैं